जहां पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का डामन ठाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहुल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहे हैं। कॉंग्रेस की बड़ी रणिती के तोर पर भी इसे देखा जा रहा है और सूत्रों के अवाले से खबर ये भी है कि चूरू से राहुल कस्वा को पार्टी चुनावी मैदान में उतार सकती है तो अगर ऐसा होता है तो देविन जाजडिया और राहुल कस्वा के बीच सीधी ट क्योंकि अभी बैटक की जा रही है मलिकार जुन खड़ गे कॉंग्रेस के राश्री अध्यक्ष के गर पर ये बैटक चल रही है जिसमें सुकजिंदर सिंग्रंदावा से लेकर डोटा सरा और निता प्रतिपक्ष भी पहुचे हुए और वहीं पर राहुल कस्वा भी मौज है आपको बता दे कि मौजूदा सांसत का जब टिकट कटा तो उन्होंने शक्ती प्रदर्शन भी किया उस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं तो बीजेपी ने जब टिकट काता तो राहुल कस्वा खफा हो गया नाराज हो गया और वो नार जिबलकूल प्रिंका जिसक्रकार से कल कॉंग्रेस पार्टी से करीब 30 बड़े नेताओं ने भार्ती जनता पार्टी की तरफ फिले किया था और कार्ती जनता पार्टी का रुख अपनायाच था उसके कार्ट में आज राहुल कस्वा जो की मुजूदा सांसतर 10 साल से लगा रासरा प्रभारी सुभजिंदर सिंग रंदावा और नेता प्रतिपक्ष टिकराम जूली भी मौजूद हैं काभी बड़ा नुकसान उठाना पर सकता है भारती जनता पार्टी को चूरू में क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राज संसथ सदस्थ से स्क्राइब का जिकर करते हुए भारती जनता पार्टी के शीर्ष नेत्रतों का आभार भी जता है कि दस साल तक उन्हें जिस प्रकार से संसथ में पहुंशने का मोका दिया से लिए नरेंद्र मोदी अमिट्शा और जयोपिन डग आभार लेकिन एक बात औ बाए बगाए इन डारेक्ट तरीके से कई बार राजिंद राठोड पर उन्होंने हमला बोला था और अब चूंकि आज वे कंग्रेस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं और आज ही कंग्रेस की केंद्री चुनाव समिट्टी की बैठक होगी यह शाम को जिसमें राजस्त यह से होगा तो काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिग्ड़ जात नेताओं के बीच यह मुकाबला होगा हालांकि रावन का स्वाकों काफी बड़ा अनुबव हैं बड़ी फोज कारे करता हूं और समर्थकोर के उनकी चूरू लोगसबक शित्र में ह हैं लेकिन बारती जिमता पार्टे के जो कद्दा और नेता हैं वे लगातार उनके साथ जन्सम पर करते हुए नजर आ रहे हैं उनके लिए वोट मांगते हुए अभी से जुट गए हैं जिनमें सतीश पूनिया जो की चूरू से आते हैं वाजिन राठोर जो की चूरू से और भी कारेकरताओं की और निताओं की बड़ी फैरिस्ता जो की उनके लिए जन्सम पर कर रहे हैं लेकिन अगर राहूल कस्वा चूरू से कॉंगरेस के सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं तो निश्चित रूप से काफी रेचग ये मुकाबला होगा क्योंकि राहूल कि भारती जन्ताब पार्टी से कटा है और अब कॉंगरेस के प्रत्याशी के रूप में अगर चुनावी मेदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वह काफी उत्साइधर उन्हीं के फैसले के अधार पर वो कॉंगरेस पार्टी में शामि चल पर बहुत स्वागत बढ़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्री में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस कॉंग्रेस के कई दिगज निताओं को उमिदवार बना सकती है वहीं आज ही कॉंग्रेस में शामिल हो रहे है चुरू के सांसत राहूल कस्वा के नाम पर भी CEC में मोहर लग सकती है ये बड़ी सूचना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर ग याक्तरा को बीच में छोड़ कर दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और इस बैठक में राहूल गांधी भी शामिल रहने वाले हैं लेकिन जो सबसे बड़ी बात इस बैठक की है वो ये है कि राजेस्थान में किन-किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर जेपी मुख्याले में छे बजे ब्रधान मंत्री नगांधी बात बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभा सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रेस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्था दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खडगे जो कि अध्यक्श है कॉंग्रेस के रास्टे अध्यक्ट और साथी गोविन सिंग डोटासरा भी मौजूद रह सकते हैं तीन सीटों पर ग कि बैटक पर पॉस्टर है तो 25 की लोग सबा सीटों पर आज चर्चा होने के साथ ही संभवता हो सकता है कि 25 के 25 सीटों पर सारे कैंडिडेट उतार दिये जाए या कुछ सीटों पर कैंडिडेट उतारे जाए और वहीं अगर देखा जाए तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटक होनी है और बिजेपी भी बची हुई दस सीटों पर कैंडिडेट को तार सकती है इस खबर पर हमारे संभध आता लगबीर जुड़ेवें लगबीर क्या है अभी अबडेट क्या है जानकारी सीटों की बैटक को लेकर जी देखे आज शाम कॉंग्रेस केंडरी चनाव संभिती की बैटक पर स्तावित है और इस बैटक में राज़स्टान के सीटों पर भी डिसकुशन किया जाएगा जाएगी जिसके बाद जब दूसरी सूची कॉंग्रेस पार्टी जारी करेगी तो उसमें राज़स्टान से जूड़ी सीटों पर भी अलान किया जाएगा आज की सीटों इसलिए भी मैटफोन है क्योंकि चूरू से मुझूदा भारती जिनता पार्टी की जो सांदर्द है राउल कस्वा वो दो पर एक वज़े कॉंग्रेस का अदामन थाम मेंगे कॉंग्रेस अद्द्यक्ष मलिकार पूर मुख्यमुति अशोग गलूद गोविन डोटासरा सचीन पालेट सरी के तमाम नेता भी मौजूद रहेंगे इस जुरू के बाद चूरू पर भी डिसकुस किया जाएगा और चूरू की सीट को भी लोक कर दिया जाएगा क्योंकि अभी मोटा मोटी तैह हो गया है कि परिट्याशी देवंदर जड़िया के सामने चूरू से कॉंग्रेस पार्टी रहुल कर्षवा को तुनाव लड़ेंगे क्योंकि उनका टिकट जो भार्टी जंदा पाटी के तरफ से नहीं सार्थ ति कि उनको बताना जेसा उनसे डिसकुस करना जेएगा तर लिए काफी आ कॉंग्रेस पार्टी अपने कई दिगजों को चुनावी मिदान में उतारने की तैयारी में है क्योंकि पार्टी चाहती है कि पिछले दो चुनाव से जो ट्रेंड चला रहा है राजस्तान में कि 25 की 25 सीटे बारती जनता पार्टी और एंडिय गटवंदन को राजस्तान की जन कर देने के लिए तो आज सीसी की बैटक बहुत महतुपूर होने जारी है तीन सीटों पर गरवंदन को लेकर फैसला हो सकता है राहूर कस्वा जो चुनूर से दावन थाम रहा है उस पर बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संग्राम 2024 से ही देर में कॉंग्रेस की सदसिता लेंगे राहूल कस्वा कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे की मौजूद्गी में वो कॉंग्रेस का हाथ थामेंगे इस दोरान प्रदेश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा निता प्रतिपक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ गोबि कुदा सांसद है राहूल कस्वा जिनका टिकट बीजेपी ने कार दिया और इस बार देवेंद्र जाजडिया को टिकट दे दिया गया और इसी बात से खफा होकर राहूल कस्वा अप पार्टी कॉंग्रेस की जॉइन करने वाले हैं तो इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राहूल कस्वा ने बीजेपी से इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी सुचना इस वक्त के आपको बता रहे है राहूल कस्वा ने अपना इस्तिफा स्वाब दिया है बीजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्हो पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहुल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है। बीजेपी के दिगज निता मौझूदा सांसद राहुल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामिल होंगे कुछी समय का इंतिजार क्योंकि अभी बैठक की जा रही है। बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं। तो बीजेपी ने जब टिकट काटा तो राहुल कस्वा खफा हो गए, नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी। लगवीर सिंख शिकावत इस वाक्त थमारे साथ सीधे जूट चुके हैं लगवीर। आज दामन ठामने वाले हैं राहुल कस्वा कॉंग्रेस का। कितना बड़ा नुकसान बीजेपी के लिए? काफी बड़ा नुकसान उठाना पर सकता है भारतिय जनता पार्टी को चूरू में क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राजनीती में राहुल कस्वा परिवार का रहा है ऐसे में अब चूंकि वो कॉंग्रेस पार्टी शामिल करने जा रहे हैं इससे पहले उन्होंने एक महत्पून ट्वीट किया है और साफ तोर पर भारतिय जनता पार्टी की प्रात्मिक सदसेता से इस्तीफा देने के साथ साथ संसत सदसेता से इस्तीफा देने का जिकर करते हुए भारतिय जनता पार्टी के शीर्ष नेत्रतों का आभ राजंद राठोड पर हमला बोला है क्योंकि दो दिन पहले जिस प्रकार से राजगर्ण आवास पर उन्होंने जो शक्ती परदर्शन किया था तो गाय बगाय इंडारेक्ट तरीके से कई बार राजंद राठोड पर उन्होंने हमला बोला था और अब चूंकि आज वे कि केंदरी चुनाव समित्य की बैठक होगी शाम को जिसमें राजस्तान की सीट भी डिसकस की जाएंगी तो ये अब मुटा मुटी तै है कि चूरू से कॉंगरेस पार्टी के अधिकर प्रत्याशी के तौर पर राहुल कस्वा चुनावी मैदान में उतरेंगे और उनका मुका चाबला होगा हालांकि राहुल कस्वा को काफी बड़ा अनुभव है बड़ी फोज कारेकरता और समर्थकों की उनकी चूरू लोग सबक्षेत्र में हैं ऐसे में देविंद्र जाजडिया जो की राजनिती में नहीं हैं लेकिन भारती जनता पार्टी की जो कद्दा और ने से कॉंग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं तो निश्चित रूप से काफी रोचगी मुकाबला होगा काफी एक्साइटिंग मुकाबला होगा क्योंकि राहुल कस्वा कुछ छोटा नाम नहीं है और एक सिंपथी भी उनके लिए है क्योंकि उनका टिकेट भारती ज चामिल भी हो रहे हाला कि उनके मन में एक बड़ा प्रसंट था एक बड़ी वैथा थी जब उन्होंने सांसत भी रह चुके हैं और 2014 में जब जीते थे तो सबसे युवा सांसत के तौर पर रिकॉर्ड भी बनाया था अब कुछी समय में कॉंग्रेस का हाथ थामने वाले चुक सबस सीटों पर मोहर लगाई जाएगे इस बैठक के बाद राजस्थान के प्रतियाशियों के नाम का एलान भी हो सकता है और ऐसा मना जा रहा है कि आला कमान प्रदेश कॉंग्रेस के कई दिगज निताओं को उमिदवार बना सकती है वहीं आज ही कॉंग्रेस में शा बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के कई दिगज दिल्ली पहुंच चुके हैं तो वहीं राहुल गादी भी न्याय यात्रा को बीच में छोड़कर दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और इस बैठक में राहुल गांधी भी शामिल रहने वाले हैं लेकिन जो तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बाद बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभाद सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्श चुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रेस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्थता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खड़गे जो कि अध्यक्श है कॉंग्रेस के रास्टे अध्यक्ट और साथी गोविन सिंग डोटासरा भी मौजूद रह सकत हैं तीन सीटों पर गरवंदन को लेकर भी सीसी की आज इस बैटरक में फैसला हो सकता है पी सीची गोविन सिंग डोटासरा भी दिल्ली पहुचे वे हैं कुछ देर में ही अश्रोग गयलोत नेता प्रतिपक्ष टीकर आम जूली भी दिल्ली पहुचेंगे यानि की माना जा और वहीं अगर देखा जाए तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटरक हो नहीं है और बिजेपी भी बची हुई दज सीटों पर कैंडिट को तार सकती है इस खबर पर हमारे संबद आता लगबीर जुड़े में लगबीर क्या है अभी अपडेट क्या है ज जो सीजी की बैठक होई ती इसमें राज़ेस्टान डिसकस किया जाएगा और एक ते देड़ दर्जन सीटों पर अंतिम मुहर लग जाएगी जिसके बाद दूसरी सूची कॉंगर्स पार्टी जारी करेगी तो उसमें राज़ेस्टान से जूड़ी सीटों पर भी ऐलान कि जाएगा आज की सीजी बैठक इसलिए भी मैटफोन है क्योंकि चूरू से मुझूदा वारती जिन्ता पार्टी की जो सांदर्स है राउल कस्वा वो दो पर एक वज़े कॉंगर्स का अदामन थाम मेंगे कॉंगर्स अद्द्यक्ष मलिकार जुन खड़के उनको कॉंगर्स सीजी को भी लॉक कर दिया जारा क्योंकि अभी मोटा मोटी तैय हो गया है कि भारती जंदा पार्टी के पृत्याशी देवंदर जड़िया के सामने चूरू से कॉंग्रेस पार्टी रहुल कस्वा को कुनावी मैदान में वतारने जा रही है और रहुल कस्वा जी जो फिरू से कंगरेस पार्टी बाय। जी आधन रही है कि पिष्छले दो चुनाव में जो त्र आरहतो त में जैन्न की जंता सवब्दिया उसमें? उसमें सेंधमारी की जाए इसलिए अपने जो दिग्गत लेता है उनको भी चुनावी मैदान में उतारने की तयारी पार्टी कर रही है इसके साथ ही कई सीटों पर गटवंदन करने का भी निर्णे ठीक है लग भी बहुत बहुत महतुपूर होने जारी है तीन सीटों पर आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संगराम दोजार चौबीस से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शिरुवात करेंगे जियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंग्रेस में बीजेपी सांसद राहूल कस्वा शामिल होंगे और पी सी सी चीफ गोबिन सिंग डोटा सरा खड़गे के आवास पर पहुंचे राहूल कस्वा भी खड़गे के आवास पर ही मौजूद आ और कुछी समय में वो कॉंग्रेस का दामन थामने वाले हैं आपको बताते चलें कि चूरू से मौजूदा सांसद है राहूल कस्व आप पार्टी कॉंग्रेस की जॉइन करने वाले हैं तो इस वक्त ये सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं राहूल कस्वा ने बिजेपी से इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी सुचना इस वक्त की आपको बता रहे हैं राहुल कस्वा ने अपना इस्तिफास आप दिया है बीजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्होंने ये बड़ी जनकारी साजा की है और थोड़ी ही देर में वो कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो बड़ा सियासी हलचल राजस्थान में जहां इससे पहले तस्वीरें हमने आपको दिखाई बीजेपी में बड़ी जॉइनिंग होई जहां पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन ठाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहुल कस्व है तो अगर ऐसा होता है तो देवेन जाजडिया और राहुल कस्वा के बीच सीधी टककर होगी तो कॉंग्रेस की बड़ी रणनीती जहां पर बीजेपी के दिगज नेता मौझूदा सांसद राहुल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामेल होंगे कुछी समय का इंति और वही पर राहुल कस्वा भी मौझूद है आपको बता दे कि मौझूदा सांसद का जब टिकट कटा तो उन्होंने शक्ती प्रदर्शन भी किया और उस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं तो बीजेपी ने जब टिकट काटा तो राहुल कस्वा खफा हो गए नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी से होगी लगवीर सिंख शिकावत इस वाक्त थमारे साथ सीधे जूट चूक है लगवीर आज दामन ठामने वाले हैं राहुल कस्वा कॉंग्रेस का कितना बड़ा नुकसान बीजेपी के लिए प्रिंका जिस प्रकार से कल कॉंग्रेस पार्टी से करीब 30 बड़े नेताओं ने भारती जंता पार्टी की तरफ फिले किया था और पारती जंता पार्टी का रुख अपनाया था उसके कार्ट में आज राहुल कस्वा जो की मुझूदा सान सद्र दस साल से लगातार सान विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी की राजनती में रही हैं वो कॉंग्रेस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं इस वक्त वो मलिकार्जुन खडगे की आवास पर पहुंचे हैं उनकी जोइनिंग के लिए पीसीजी चीफ गोईन डोटासरा प्रभारी स उब जिंदर सिंग रंदावा और नेता प्रतिपक्ष टिकराम जूली भी मौझूद हैं काफी बड़ा नुकसान उठाना पर सकता है भारतिय जनता पार्टी को चूरू में क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राजनीती में रहुल कस्वा परिवार का रहा है ऐसे में अब चूंकि वो कॉंग्रिस पार्टी शामिल करने जा रहे हैं इससे पहले उन्होंने एक महत्पून ट्वीट किया है और साफ तोर पर भारतिय जनता पार्टी की प्रात्मिक सदस्यता से इस्तीफा देने के साथ साथ संसत सदस्यता से जिकर करते हुए भारतिय जनता पार्टी के शीर्ष नेत्रतों का आभार भी जता है और कहा है कि दस साल तक उन्हें जिस प्रकार से संसद में पहुंशने का मोका दिया असलिए नरेंद्र मोधी अमिश्या और जेपी नडग आभार लेकिन एक बात और मैंशन की कि राज़ जिकर आवास पर उन्होंने जो शक्ति परदर्शन किया था तो गाय बगाय इंडारेक्ट तरीके से कई बार राजिंद राठोड पर उन्होंने हमला बोला था और अब चूंकि आज वे कॉंग्रेस पार्टी के दामन थामने जा रहे हैं और आज ही कॉंग्रेस की केंद्री मैदान में उतरेंगे और उनका मुकाबला भारती जनता पार्टी के उमिद्वार और पहला ओलंपिक रहे ओलंपियन रहे देविंद्र जाजडिया से होगा तो एक काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिगज जात नेताओं के बीच ये मुकाबला अनुभव है बड़ी फोज कारेकरताओं और समर्थकों की उनकी चूरू लोग सबक्षेत्र में हैं ऐसे में देविंद्र जाजडिया जो की राजिती में नहीं हैं लेकिन भारती जनता पार्टी की जो कद्दा और नेता हैं वो लगातार उनके साथ जंसम पर करते वे नज से काफी रोचक यह मकाबला होगा काफी एकसाइटिंग के मुकाबला होगा क्योंकि राहूल कस्वा कुछ छोटा नाम नहीं है और एक सिंपथी भी उनके लिए है क्योंकि उनका टिकेट भारती जनता पार्टी से कटा है और अब वे कौंग्रेस के प्रत्याशी के रूप म अगर चुनावी मिदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वो काफी उत्साही तर उनीके फैसले के अधार पर वो कॉंग्रेस पार्टी में शामिल भी हो रहे हैं हाला कि उनके मन में एक बड़ा प्रस्ट था एक बड़ी वैथा थी जब उन कॉंग्रेस के आज दिल्ली में एक बड़ी बैठक होने वाली है कॉंग्रेस केंद्रिय चुनाव समिती की बैठक में राजस्थान की लोगसबा सीटों पर मोहर लगाई जाएगी इस बैठक के बाद राजस्थान के प्रतियाशियों के नाम का एलान भी हो सकता है और ऐसा म कुछना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता है बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के कई दिगज दिल्ली पहुंच चुके हैं तो वहीं राहुल गादी भी न्याय यात्रा को बीच में छोड़ कर दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और इस बैठक में राहुल गांधी भी शामिल रहने वाले हैं लेकिन जो सबसे बड़ी बात इस बैठक की है वो ये है कि राजेस्थान में किन-किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर बड़ा फैस कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभाद सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी में बड़ी बैठक में कॉंग्रेस की लोगसभाद सीटो पर भी चर्चा हो सकती है और आज लोगसभाद सीटो पर मोहर भी लग सकती है CC की बैटेक से पहरे राहूर कजवा कॉंग्रस में शामिल हो सकते है जो की चुरू में संग्राम छुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रस में शामिल हो सकते है उनको सदस्ता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खडगे जो की अध्यक्षे कॉंग्रस के रास्टर अध्यक्ट और साथी गोविन सिंग डोटासरा भी मौजूद रह सकते है तीन सीटों पर गरवन्दन को लेकर भी CC की आज इस बैटेक में फैसला हो सकता है पी CC चीफ गोविन सिंग डोटासरा भी दिल्ली पहुचे वे है कुछ देर में ही अश्चोग गयलोत नेता प्रतिपक्ष टीकर आम जूली भी दिल्ली पहुचेंगे यानि की माना जा रहा है कि जिस तरह बड़े नेता राजस्थान के दिल्ली की बैटेक में की CC की बैटेक में पहुच्ट रहा है तो 25 की लोग सबा सीटों पर आज चर्चा होने के साथ ही संभवता हो सकता है कि 25 की माना जारा है कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टीकर भी दे सकती है सुत्रों के वाले से खबर है यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहा है जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दोरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पीसीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रबारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिल्लीस दिखा रहा है अब बुलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को गिरते हैं इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरीए उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोब भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पहरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजेडिया पर भरोसा जता है और इस बार राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शिन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आए अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाद में काफी जादा बड़ा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकेट काट गिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिन हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन बावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत बहुत धन्यवा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अधक्ष खड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परजामंती जी का धन्यवाद रहा चाहता हूँ जो सोच थी वा आगे बढ़ती जारी थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल वाओं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर मैं मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदूस्तान का पूरा किसान वारती जंटापार्टी की गलत नितियों से तरस्त ठा परिशान था और हद हो गई जब राहूल कसवाजी को जिस प्रकार से तोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परिशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वरतमार में बाहर के जन्तापरटी के सांसद है यह दो वार से सांसद है इनके पिता-जी चारवर रहे इनके दादा रहे है इनकी बाता-जी कॉंग्रिस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो यह पच्छास साल सेاجन ती मैं रहे करके से किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खड़के साब ने बनाय थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पद के उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आये और आज फिर MP लगा टार 5-6 व मैं इनका हार्दिक स्वागत करता हूं परदेश कॉंग्रेश कवेटी के तरफ से धन्यवाद करकेटी से गुजारिश करूंगा कि आप कि कॉंग्रेश पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे लुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाब और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील हो गएं उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करना के लेकर युद तक कि युद्य से लेकर घुजरात कि धिर गुजराती तो ही यहक्त और औरिशा Exact वह सिर्ग को अपनी माश्ति करना चाहते हैं ंद वह कि पहले से ही कि उन्होंने लोकों को अधराना है क्या करना यह तो उन्होंने पहले से करते आये हैं अभी भी वही एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरूरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लेया गया है तो मैं अध्यक जीस को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा फिर रंदावा जी तो पहले इस ते थे फिर उसके बाद में राहूल गांधी जी से पूछा सोनिया गंधी जी से पूछा और घैलोड से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हो इसलिए आपके अनुमती चाहता हो क्योंकि consensus बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक consensus बनाना पार्टी में unity रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी ह है कि वो खुद आये हैं और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूं आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मै जादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभीना उनका अभीनान करता हूं और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं उस उसलों पर आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है इस स्था प्रिस का शुंडे में इस शांतव प्रीजिया है इस सब्सक्राटी लिए है डायेव से आपक्राटी की एक शुर्ट थे लिए बजय पर रूंग और तो अ बात करके चर्चा करके ये फैसला लिया गया है राहुल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार्जुन खड़के ने राहुल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्तिता ग्रेंड करा दिया आपको बताते चड़ाने के मामले से जुड़ी ये बड़ी खबर और अपडेट आपको बता दे मृतक सचीन के पिता का बयान सामने आया है हमें पैसा नहीं दोशियों पर नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकार्जुन खडगे से लेकर पी सीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी विशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थी टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बी संख्या में के समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में श चुरू के जन्भावनाओं को के अंदरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं। कॉंग्रेस पार्टी के राशचरे अदरक्ष खढगे साभ का आदरीया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के का अधर दर्धक्ष दॉटासा साभ का जूली साभ का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदाम अंत्री जी का धन्वा देना चाहता हूं साल उनके ने तर्त में मुझे मेरी लोगसभा 76 की लोगों की जन्ता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोगसभा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सभा की मेरे जो कार्य करता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से अच्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्ध्यक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर कें नेत्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8-13 में तो ये 50 साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेहनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबू अधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पद के उपड़ नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रह के तरफ से दने बाता है कि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साफ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिननन करने के लिए यहां आया ह और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपेर के एक बजने वाले हैं महा संग्राम 2024 से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शुरुवात करेंगे जियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंगरेस में बीजेपी सांसद राहूल कस्वा शामिल होंगे थोड़ी ही देर में कॉंगरेस की सदसिता लेंगे राहूल कस्वा गॉंगरेस अध्यक्ष खडगे की मौझूद्गी में वो कॉंगरेस का हाथ थामेंगे इस दोरान प्रदेश प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा, निता प्रतिपक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ गोविन सिंग डोटा सरा खड़गे के आवास पर ही मौजूदा और कुछी समय में वो कॉंग्रेस का दामन थामने वाले हैं कि चूरू से मौजूदा सांसद है राहूल कस्वा जिनका टिकट बीजेपी ने काट दिया और इस बार देवेंद्र जाजडिया को टिकट दे दिया गया और इसी बात से खफा होकर राहूल कस्वा आप पार्टी कॉंग्रेस की जॉइन करने वाले हैं तो इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राहूल कस्वा ने बीजेपी से इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी सुचना इस वक्त की आपको बता रहे है राहूल कस्वा ने अपना इस्तिफा स्वाब दिया है बीजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्हो पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहूल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है। बीजेपी के दिगज निता मौझूदा सांसद राहूल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामिल होंगे कुछी समय का इंतिजार क्योंकि अभी बैठक की जा रही है। बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं। तो बीजेपी ने जब टिकट काटा तो राहूल कस्वा खफा हो गए, नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी। लगवीर सिंख शिकावत इस वाक थमारे साथ सीधे जूट चुके हैं लगवीर, आज दामन ठामने वाले हैं राहूल कस्वा कॉंग्रेस का, कितना बड़ा नुक्सान बीजेपी के लिए? जिस प्रकार से कल कॉंग्रेस पार्टी से करीब 30 बड़े नेताओं ने भारती चंता पार्टी की तरफ फिले किया था और पारती चंता पार्टी का रुख अपनाया था, उसके कार्ट में आज राहूल कस्वा, जो की मुझूदा सांसद्य, दस साल से लगातार सांसद्य, बड़ी की विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी की राजनती में रही हैं, वो कॉंग्रेस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं, इस वक्त वो मलिकार्जुन खडगे की आवास पर पहुंचे हैं, उनकी जोइनिंग के लिए पिसीजी चीफ गोईन डोटास प्रभारी सुगजिंदर सिंग रंदावा और नेता प्रतिपक्ष टिकराम जूली भी मौझूद हैं, काफी बड़ा नुकसान उठाना पर सकता है भारतिय जनता पार्टी को चूरू में, क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राजन संसत सदस्ता से इस्तिफा देने का जिकर करते हुए भारतिय जनता पार्टी के शीर्ष नेत्रतों का आभार भी जता है, और कहा है कि दस साल तक उन्हें जिस प्रकार से संसत में पहुंशने का मोका दिया, असलिए नरेंद्र मोधी अमिट्ष्य और जेपिन डग आभार, लेकिन एक बात और मेंशन की कि राज़िंतिक कारणों की शलते हुए भारतिय जनता पार्टी से इस्तिफा दे रहे हैं, मतलब फिर एक बार इंडरेक्ट तरीके से उन्होंने राज़िंद राठोड पर हमला बोला है, क्योंकि दो दिन पहले जिस प्रकार से राजगर आव समिति की बैठक होगी शाम को जिसमें राज़स्तान की सीट भी डिसकस की जाएंगी, तो ये अब मोटा मोटी तैह है कि चूरू से कॉंगरेस पार्टी के अधिकर प्रत्याशी के तोर पर राहुल कस्वा चुनावी मैदान में उतरेंगे और उनका मुकाबला, भारतिय जन समिति की चूरू लोग सबक शित्र में हैं, ऐसे में देविंदर जाज़डिया जो की राजिती में नहीं हैं, लेकिन भारतिय जनता पार्टी की जो कद्दा और नेता हैं, वो लगातार उनके साथ जन्सम पर करते वे नजर आ रहे हैं, उनके लिए वोट मांगते वे अभी से जुट गए हैं, जिनमें सतीश पूनिया जो की चूरू से आते हैं, राजिन राठोर जो की चूरू से आते हैं, और भी कारेकरताओं की और निताओं की बड़ी फैरिस्त हैं, जो की उनके लिए जन्सम पर कर रहे हैं, लेकिन अगर राहूल कस्वा चूरू से कॉरू से क परतेशी के रूप में अगर चुनावी मिदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वो काफी उत्साहितर उन्हीं के फैसले के अधार पर वो कॉंग्रेस पार्टी में शामिल भी हो रहे हैं हाला कि उनके मन में एक बड़ा प्रस्ट था एक ब समाम जानकारियों के लिए और खबरों में आगे बढ़ते हुए लोकसभा चुनाव को लेकर कॉंग्रेस के आज दिल्ली में एक बड़ी बैठक होने वाली है कॉंग्रेस के इंद्रिया चुनाव समिती की बैठक में राजस्थान की लोकसभा सीटों पर मोहर लगाई जाए यह बड़ी सूचना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता है बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के कई दिगज दिल्ली पहुँच चुके हैं तो वहीं राहुल गाधी भी न किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर बड़ा फैसला हो सकता है तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बाद बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोग सभा सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी में बड़ी बैठक में कॉंग्रेस की लोग सभा सीटो पर भी चर्चा हो सकती है और आज लोग सभा सीटो पर मोहर भी लग सकती है CC की बैटेक से पहरे राहू कजवा कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं जो की चुरू में संग्राम छुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्ता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खडगे जो की अध्यक्ष है गोविन सिंग डोटासरा भी मौजूद रह सकते हैं तीन सीटों पर गरवंदन को लेकर भी सीसी की आज इस बैटेक में फैसला हो सकता है पी सीची चीफ गोविन सिंग डोटासरा भी दिल्ली पहुचे वे हैं कुछ देर में ही अश्चोग गयलोत नेता प्रतिपक्ष टीक गर्टेट उतारे जाये और वहीं अगर देखा जाये तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटक हो नहीं है और बिजेपी भी बची हुई दस सीटों पर कैंडिट को उतार सकती है इस खबर पर हमारे संबद आता लगबीर जुड़े बैबीर क्या है अभी अ कि आज कि जो बेठक होगी इसमें रजिस्टान डिस्कस किया जाएगा इसमों करीब एच Alert का दोसुरी सूची कॉंगरेस पार्टी जारीा करेगी तो इसमें एक विजेना पारटी क्यों फो फेडना राहल कस्वा बहन जांद लिगे एक वजह का दामन दाउमेंगे कॉंग्रेस अद्यक्ष मलिकारजुन खड़ गे उनको कॉंग्रेस पार्टी की सद्सिता जहन गर रहेंगी जिस वक्त पूर मुख्यमति अशोग गलोद गोविन डोटासरा सचीन पालेट सरी के तमाम नेता भी मौजूद रहेंगे इस जर्टी के बात जब CEC की बैठक होगी शाम को तो निश्चित तोर पर चूरू पर भी डिसकस किया जाएगा और चूरू के सीट को भी लॉक कर दिया जाएगा क्योंकि अभी मौटा मुटी तैह हो गया है कि भार्टी जन्ता पार्टी के प्रत्याशी देवंदर जड़िय करेंगे क्योंकि उनका टिकट जो भार्टी जन्ता पार्टी के तरफ से काटा गया उनको बताना जीए उनसे डिसकस करना जीए तक लिए काफी आक्रोशित हैं और आज कॉंग्रेस पार्टी के दामन सामने जा रहे हैं इसके साथ ही आज की जो CEC की बैठक है इस माहिने में काफी महत्पोन है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी अपने कई दिगजों को चुनावी में उतारने की तैयारी में है क्योंकि पार्टी चाहती है इसके साथ ही कई सीटों पर गटवंदन करने का भी निरने ठीक है लग भी बहुत बहुत शुक्रिया तो आज CEC की बैठक बहुत महत्पूर होने जा रहे है तीन सीटों पर गडवंदन को लेकर फैसला हो सकता है राहुल कस्वा जो चुरू से दावन थाम रहा है उस पर मुहर लग सकती है जो सीटे है राजस्थान की लोग सवा की 25 की जहां पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकार जुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे BJP को घिरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के ज़रिये उन्होंने BJP पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहुल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और BJP के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थी टिकट कटवाने के आपको बताते हैं चले कि BJP ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ प बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के हमारे राजिस्तान के कॉंग्रेस के अद्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्यवा देना चाहता हूं दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाचेटर की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाच के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के अच्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से अच्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आधर्णिये राष्ट्री अध्यक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारग भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा क आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूं कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्ट हम ने कल भी हमारे हरियाना के मजबूत के बेटे आए और आज फिर एंपी लगा तार पांच-छै वार एंपी रहना अउस परिवार का और खुदगा दो वार एंपी रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमा मैं इनका हार्दिक स्वागत करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस के तरफ से धन्यवाद करकेटी से घुजारिश करूंगा कि आप कि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रेय जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साफ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है श्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिननन करने के लिए यहां आया ह और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संग्राम 2024 से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शुरुवात करेंगे जियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंग्रेस में बीजेपी सांसद राहूल कस्वा शामिल होंगे थोड़ी ही देर में कॉंग्रेस की सदसिता लेंगे राहूल कस्वा कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे की मौझूदगी में वो कॉंग्रेस का हाथ थामेंगे इस दोरान प्रदेश प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा, नेता प्रतिपक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ गोविन सिंग डोटा सरा खड़गे के आवास पर ही मौजूदा और कुछी समय में वो कॉंग्रेस का दामन थामने वाले हैं बताते चले कि चूरू से मौजूदा सांसद है राहूल कस्वा जिनका टिकट बीजेपी ने काट दिया और इस बार देवेंद्र जाजडिया को टिकट दे दिया गया और इसी बात से खफा होकर राहूल कस्वा आप पार्टी कॉंग्रेस की जॉइन करने वाले हैं तो इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राहूल कस्वा ने बीजेपी से इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी सुचना इस वक्त के आपको बता रहे है राहूल कस्वा ने अपना इस्तिफा सब दिया है बीजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्होंने ये बड़ी जनकारी साजा की है और थोड़ी ही देर में वो कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो बड़ा सियासी हलचल राजस्थान में जहाँ इससे पहले तस्वीरे हमने आपको दिखाई बीजेपी में बड़ी जॉइनिंग होई जहाँ पर कॉंग्रेस के दिकज निता पर आए और सूत्रों के अवाले से खबर ये भी है कि चुरू से राहूल कस्वा को पार्टी चुनावी मैदार में उतार सकती है तो अगर ऐसा होता है तो देविन जाजडिया और राहूल कस्वा के बीच सीधी टककर होगी तो कॉंग्रेस की बड़ी रणिती जहाँ पर ब पर ये बैटर चल रही है जिसमें सुकजिंदर सिंग रंधावा से लेकर डोटा सरा और निता प्रतिपक्ष भी पहुचे हुए और वहीं पर राहूल कस्वा भी मौजूद है आपको बता दे कि मौजूदा सांसत का जब टिकट कटा तो उन्होंने शक्ती प्रदर्शन भी इस वाक्त हमारे साथ सीधे जोड़ चुके है लखुवीर आज दामन ठामने वाले हैं राहूल कस्वा कॉंग्रेस का कितना बड़ा नुकसान बीजेपी के लिए जिस प्रकार से कल कॉंग्रेस पार्टी से करीब 30 बड़े नेताओं ने भारती चंता पार्टी की तरफ फिले किया था और पार्ती चंता पार्टी का रुख अपनाया था उसके कार्ट में आज राहूल कस्वा जो की मुझूदा सांसद्य दस साल से लगातार सांसद्य एक बड़ी की विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी की राजिनती में रही हैं वो कॉंग्रिस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं इस वक्त वो मलिकारजुन खड़के के आवास पर पहुंचे हैं उनकी जोइनिंग के लिए पिसीजी चीफ गोईन डोटासरा प्रभारी सुबजिंदर सिंग रंदावा और नेता प्रतिपक्ष टिकराम जूली भी मौ कर सकता है भारतिय जनता पार्टी को चूरू में क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राजनीती में राहुल कस्वा परिवार का रहा है ऐसे में अब चूंकि वो कॉंग्रिस पार्टी शामिल करने जा रहे हैं इससे पहले उन्होंने एक महत्पुन ट्वीट किया है और साफ तोर पर भारतिय जनता पार्टी की प्रात्मिक सदसेता से इस्तीफा देने के साथ साथ संसत सदसेता से इस्तीफा देने का जिकर करते हुए भारतिय जनता पार्टी के शीर्ष नेतरतों का आभार भी जता है और कहा है कि 10 साल तक उ उन्होंने राज upside पर हमला बोला है क्योंकि दो दिन पहले जिस प्रकार से राजगर आवाज पर उन्होंने जो शक्ती परदर्शन किया था तो गया बगय इंडारेक्ट तरीके से कई बार राजिंद राठोड पर उन्होंने हमला बोला था और अब चूंकि आज वे कॉंग्रेस पार्टी के दामन थामने जा रहे हैं और आज ही कॉंग्रेस की केंदरी चुनाव समित्टी की बैठक होगी शाम को जिसमें राजस्तान की सीट भी डिसकस की जाएंगी तो ये मोटा मोटी तै है कि चूरू से कॉंग्रेस पार्टी के अधिके प्रत्याशी के तोर पर राहूल कस्वा चुनावी मैदान में उतरेंगे और उनका मुकाबला भारती जनता पार्टी के उमिद्वार और पहला ओलम्पिक रहे ओलम्पियन रहे देविंद्र जाजडिया से ह होगा तो एक काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिगज जाट नेताओं के बीच ये मुकाबला होगा हालांकि राहूल कस्वा को काफी बड़ा अनुभव है बड़ी फोज कारेकरताओं और समर्थकों की उनकी चूरू लोगसबक शित्र में हैं ऐसे म सतीश पूनिया जो की चूरू से आते हैं राजिन राठोर जो की चूरू से आते हैं और भी कारेकरताओं की और निताओं की बड़ी फैरिस्त है जो कि उनके लिए जनसम पर कर रहे हैं लेकिन अगर राहूल कस्वा चूरू से कॉंग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ते ह हैं तो निश्चित रूप से काफी रोचकी मुकाबला होगा काफी एक्साइटिंग मुकाबला होगा क्योंकि राहूल कस्वा कुछ छोटा नाम नहीं है और एक सिंपथी भी उनके लिए है क्योंकि उनका टिकेट भारती जनता पार्टी से कटा है और अब वे कॉंग्रेस क प्रत्याशी के रूप में अगर चुनावी मिदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वो काफी उत्साइटर उन्हीं के फैसले के अधार पर वो कॉंग्रेस पार्टी में शामिल भी हो रहे हैं हाला कि उनके मन में एक बड़ा प्रस्शन सांसत भी रह चुके हैं और 2014 में जब जीते थे तो सबसे युवा सांसत के तौर पर रिकॉर्ड भी बनाया था अब कुछी समय में कॉंग्रेस का हाथ थामने वाले आप नजर बनाया रखेगा लखवी रेके खलचल पर बहुत शुक्रिया फिलाल आपका तमाम जानकारियो के लिए और खबरों में आगे बढ़ते हुए लोगसभा चुनाफ को लेकर कॉंग्रेस के आज दिल्ली में एक बड़ी बैठक होने वाली है कॉंग्रेस के इंद्रिय चुनाफ समिती की बैठक में राजस्थान की लोगसभा सीटों पर मोहर लगाई जाएगी इस बैठक के राहूल कस्वा के नाम पर भी CEC में मोहर लग सकती है ये बड़ी सुषना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता है बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के कई दिगज दिल्ली पहुँच चुके हैं तो वही राहूल गाधी भी न्याय यात्रा को बीच में छोड़ कर दिल्ली के लिए रवाना हो चुके है और इस बैठक में राहूल गांधी भी शामिल रहने वाले हैं लेकिन जो सबसे बड़ी बात इस बैठक की है वो ये है कि राजेस्थान में किन किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर बड़ा फैसला हो सकता है तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बाद बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी की बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभा सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी में बड़ी बैठक में कॉंग्रेस की लोगसभा सीटो पर भी चर्चा हो सकती है और आज लोगसभा सीटो पर मोहर भी लग सकती है CC की बैटक से पहरे राहूल कज़वा कॉंगरस में शामिल हो सकते हैं जो की चुरू में संग्राम चुड़ा हुआ है और अब BJP का दामन छोड़कर कॉंगरस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्टा दिलाने के लिए मलिका अरजुन खडगे जो की अध्यक्षे कॉंगरस के रा चिकर आम जूली भी दिल्ली पहुचेंगे यानि की माना जा रहा है कि जिसकरा बड़े नेता राजस्तान के दिल्ली की बैटर्क में, CEC की बैटर्क में पहुच रहा है तो 25 की लोग सबा सीटों पर आज चर्चा होने के साथी संभवता हो सकता है कि 25 के 25 सीटों पर सारे कैंडिडेट उतारे जाए और वहीं अगर देखा जाए तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटक को निया और बिजेपी भी बची हुई दज सीटों पर कैंडिडेट को उतार सकती है इस खबर पर हमारे समध आता लगबीर जुड़े में लगबीर क्या है आज की जो बैठक होगी इसमें राजस्तान डिसकस किया जाएगा और इसमों करीब एक देड़ दर्जन सीटों पर अंतिम मुहर लग जाएगी जिसके बाद दूसरी सूची कॉंग्रेस पार्टी जारी करेगी तो उसमें राजस्तान से जूड़ी सीटों पर वेलान किया ज क्योंकि चूरू से मुझूदा वारती जिन्ता पार्टी की जो सांदन है राउल कस्वा वो दो पर एक वज़े कॉंग्रेस का अदामन था हमेंगे कॉंग्रेस अद्यक्ष मलिकार जुन खड़गे उनको कॉंग्रेस पार्टी की सदसिता जहन कर रहेंगी जिस वक्त पूर म सीट को भी लोक कर दिया जागा क्योंकि अभी मोटा मोटी तै हो गया है कि भारती जन्ता पार्टी के प्रत्याशी देवंदर जड़िया के सामने चूरू से कॉंग्रेस पार्टी रहूल कस्वा को तुमावी बैदान में वतारने जा रही है और रहूल कस्वा जो डिस बात कर दिया है कि वह कॉंग्रेस में शामिल होते ही चुनाव लड़ेंगे क्योंकि उनसा टिकट जो भारती जन्ता पार्टी के तरफ से ताटा गया वो सरा सर नहीं साथ थी उनको बताना जी है उनसे डिसकस करना जी है तक लिए काफी आकरोश है और आज कॉंग्रेस पार्टी में कि 25 की 25 सीटे बारती जन्ता पार्टी और एंडी गटवंदन को राजस्थान की जन्ता सौब दी है उसमें सेंधमारी की जाए इसलिए अपने जो दिग्गत लेता है उनको भी चुनावी मैदान में उतारने की तैयरी पार्टी कर रही है इसके साथ ही कई सीटों पर मुहर लग सकती है जो सीटे है राजस्थान की लोग सभा की 25 की सीटों पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पी सीसी चीफ गोविन सिंग डोटा सरा और प्रद पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पहरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में के समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितन से युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के राश्टे अद्रक्ष खडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अद्रक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया है, इस परिवार का मुझे इसा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्वाद दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कार करता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और लोग सबा चेटर की लोगों की आवाज को और मजबूती से अच्छेटर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा तो कि अ रहुल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदरनिये राश्टी अध्यक्स खड़के साब ने सामिल करा राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर कें नेत्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की एैमेले रही है मेरे साथ आड से there में तो ये पतसा साल से राज निती में रहकरके सेवा कर रहे थे, कॉंभा मैं को आगे बढ़ाने का काम बेढ़ए थे, उनको परिशान कियागा और जब उनके केंदर के किशान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं ज लगातार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानु के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ प कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए हैं स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर स अपर्टी में शामील होगे उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोइन किया है और ये अच्छी बात है कि आईसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संग्राम 2024 से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शुरुवात करेंगे सियासा से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंग्रेस में BJP सांसद राहूल कस्वा शामिल होंगे थोड़ी ही देर में कॉंग्रेस की सदसिता लेंगे राहुल कस्वा कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे की मौजूद्गी में वो कॉंग्रेस का हाथ थामेंगे इस दोरान प्रदेश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा निता प्रतिफक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ गोबिन सिंग डोटा सरा खडगे के आवास पर पहुंचे राहुल कस्वा भी खडगे के आवास पर ही मौजूदा और कुछी समय में वो कॉंग्रेस का दामन थामने वाले हैं आपको बताते चले कि चूरू से मौजूदा सांसद है राहुल कस्वा जिनका टिकट बीजेप पर आपको बता रहे हैं राहूल कस्वा ने बटी जनकारी साजा की ए और थोड़ी ही देर में वह कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो बड़ा सियासी हलचल राजस्थान में जहां इससे पहले तस्वीरे हमने आपको दिखाई बीजेपी में बड़ी जॉइनिंग होई जहां पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन ठाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहुल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है कॉंग्रेस की बड़ी रणिती के तौर पर भी इसे देखा जा रहा है और सूत्रों के अवाले से खबर ये भी है कि चूरू से राहुल कस्वा को पार्टी चुनावी मैदान में उतार सकती है तो अगर ऐसा होता है तो देविन जाजडिया और राहुल कस्वा के बीच सीधी टककर होगी तो कॉंग्रेस की बड़ी रणिती जहां पर बीजेपी के दिगच नेता मौझूदा सांसद राहुल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामेल होंगे कुछी समय का इंतिजार क्योंकि अभी बैठक की जा रही है मलिकार जुन खड़ गे कॉंग्रेस के राश्रिय जैक्ष के घर पर ये बैठक चल रही है जिसमें सुकजिंदर सिंग्रंधावा से लेकर डोटा सरा और निता प्रतिपक्ष भी पहुचे हुए और वही पर राहुल कस्वा भी मौजूद है आपको बता दे कि मौजूदा सांसत का जब टिकट कटा तो उन्होंने शक्ती प्रदर्शन भी किया और उस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं तो बीजेपी ने जब टिकट काटा तो राहुल कस्वा खफा हो गए नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी से होगी लखवीर सिंख शिखावत इस वाक थमारे साथ सीधे जूट चुके है लखवीर आज दामन ठामने वाले हैं राहुल कस्वा कॉंग्र ने भारती जंता पार्टी की तरफ विले किया था और पार्ती जंता पार्टी का रुख अपनाया था उसके काट में आज राहुल कस्वा जो की मुझूदा सांसद्य दस साल से लगातार सांसद्य एक बड़ी की विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी की काफी बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है भारती जंता पार्टी को चूरू में क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राजनीती में राहुल कस्वा परिवार का रहा है ऐसे में अब चूंकि वो कॉंग्रिस पार्टी शामिल करन करता है और कहा है कि दस साल तक उन्हें जिस प्रकार से संसद में पहुंशने का मोका दिया असलिए नरेंद्र मोधी अमिट्षय और जेपी नडग आभार लेकिन एक बात और मैंशन की कि राजनीती कारणों की शलते वह भारती जंता पार्टी से इस्तिफा दे रहे हैं मतल क्योंकि आज वे कॉंग्रेस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं और आज ही कॉंग्रेस की केंद्री चुनाव समिट्षी की बैठक होगी शाम को जिसमें राजस्तान की सीट भी डिसकस की जाएंगी तो ये अब मोटा मोटी तैह है कि चूरू से कॉंग्रेस पार्टी के राहुल कस्वा चुनावी मैदान में उतरेंगे और उनका मुकाबला भारती जनता पार्टी के उमिद्वार और पहला ओलंपिक रहे ओलंपियन रहे देविंद्र जाजडिया से होगा तो एक काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिगज जाट नेताओ के बीच ये मुकाबला होगा हालांकि राहुल कस्वा को काफी बड़ा अनुभव है बड़ी फोज कारेकरताओं और समर्थकों की उनकी चूरू लोगसबक शित्र में हैं ऐसे में देविंद्र जाजडिया जो की राजिती में नहीं हैं लेकिन भारती जनता पार्टी की जो की उनके लिए जन समपर कर रहे हैं लेकिन अगर राहुल कस्वा चूरू से कॉंग्रेस की सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं तो निश्चित रूप से काफी रोचक ये मुकाबला होगा क्योंकि राहुल कस्वा कुछ छोटा नाम नहीं है और एक सिंपथी भी उनके लिए ह और वो कॉंग्रेस पार्टी में अशामिल भी हो रहे हाला कि उनके मन में एक बड़ा प्रसुन था एक बड़ी रहता थी जब उन्होंने आगे बढ़ते हुए लोगसभा चुनाफ को लेकर कॉंग्रेस के आज दिल्ली में बड़ी बैठक होने वाली है कॉंग्रेस केंद्रिय चुनाफ समिती की बैठक में राजस्थान की लोगसभा सीटों पर मोहर लगाई जाएगी इस बैठक के बाद राजस्थान के प्रतिय प्राशियों के नाम का एलान भी हो सकता है और ऐसा माना जा रहा है कि आला कमान प्रदेश कॉंग्रेस के कई दिगज निताओं को उमिदवार बना सकती है वहीं आज ही कॉंग्रेस में शामिल हो रहे है चुरू के सांसत राहूल कस्वा के नाम पर भी CEC में मोहर लग सकती है ये बड़ी सूशना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता है बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के कई दिगज दिल्ली पहुँच चुके हैं तो वहीं राहूल गाधी भी न किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर बड़ा फैसला हो सकता है तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बाद बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोग सभा सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी में बड़ी बैठक में कॉंग्रेस की लोग सभा सीटो पर भी चर्चा हो सकती है और आज लोग सभा सीटो पर मोहर भी लग सकती है CC की बैटेक से पहरे राहू कजवा कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं जो की चुरू में संग्राम छुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्ता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खडगे जो की अध्यक्ष है गोविन सिंग डोटासरा भी मौजूद रह सकते हैं तीन सीटों पर गरवन्दन को लेकर भी सीची की आज इस बैटेक में फैसला हो सकता है पी सीची चीफ गोविन सिंग डोटासरा भी दिल्ली पहुचे वे हैं कुछ देर में ही अश्चोग गयलोत नेता प्रतिपक्ष ट कैडिडेट उतारे जाए और वहीं अगर देखा जाए तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटक हो नहीं है और बिजेपी भी बची हुई दज सीटों पर कैडिडेट को उतार सकती है इस खबर पर हमारे समध आता लगबीर जुड़ेवे लगबीर क्या है अभी अपडेट क्या है जानकारी सीची की बैटक को लेकर आज की सीची बैटक इसलिए भी मैटफोन है क्योंकि चूरू से मुझूदा वारती जिन्ता पार्टे की जो सांदर्स है राउल कस्वा वो दो पर एक वजे कॉंग्रस का अदामन थाहूं मेंगे कॉंग्रस अद्यक्ष मलिकार जुन खड़गे उनको कॉंग्रस पार्टे क सब्सक्राइब करेंगे जिस वक्त पूर मुख्यमति अशोग गलूर्द गोविन डोटासरा सचीन पालेट सरी के तमाम नेता भी मौजूद रहेंगे इस जिरुए के बाद जब सीची की बैठक होगी शाम को तो निश्चित तोर पर चूरू पर भी डिसकस किया जाएगा और चूरू की सीट को भी लॉक कर दिया जाएगा क्योंकि अभी मौटा मुटी तैह हो गया है कि भारती जंदा पार्टी के पृत्याशी देवंदर जड़िया के सामने चूरू से कॉंग्रेस पार्टी रहूल कुस्वा को तुनाव बैदान में उतारने जा रही है और के साथ ही आज की बैठेक है कि माइने में भी काफी महत्पून है क्योंकि को पार्टी अपने कई दिगजों को चीनावी मेदान में उतारने की तैयारी में है क्योंकि पार्टी चाहती है कि पिछले दो चुनाव से जो ट्रेंड चला रहा है राजस्तान में कि 25-25 सिटे बार इसके साथ ही कई सीटों पर गठ बंदन करने का भी निर्ने च्छीक्श ने लग बहुत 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 महतवूर होने जा रही है तीन सीटों पर गढ़ बंदन को लेकर फैसला हो सकता है राहूल कस्वा जो चुरू से दावन थाम रहा है उस पर मुहर लग सकती है जो सीटे है राजस्थान की लोग सभा की 25 की सभाएं जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे BJP को घिरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के ज लिकट काटकर पहरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थ 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से अजिए चलिए शुरू के इसे मेरी लोगसवाद चुरू के जन्भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्र अदक्ष खड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्यवाद दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल वहा हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद ख़ड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहुल कस्वा जी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नेत्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमार में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये 50 साल से राजन अंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिये राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिये खड़के सा मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर कि बारतिये जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं ज जगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार्दिक स्वागत करता हूँ प कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए हैं स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर स अपर्टी में शामी लोग है उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग है उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संगराम 2024 से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शुरुआत करेंगे सियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंग्रेस में बीजेपी सांसद राहूल कस्वा शामिल होंगे थोड़ी ही देर में कॉंग्रेस की सदसिता लेंगे राहुल कस्वा कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे की मौजूदगे में वो कॉंग्रेस का हाथ थामेंगे इस दोरान प्रदेश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा नेता प्रतिपक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ गोविन सिंग डोटा सरा खडगे के आवास पर पहुँचे राहुल कस्वा भी खडगे के आवास पर ही मौजूदगा और कुछी समय में वो कॉंग्रेस का दामन ठामने वाले हैं आपको बताते चले कि चूरू से मौजूदा सांसद है राहुल कस्वा जिनका टिकट BJP ने राहुल कस्वा ने बिजेपी से स्तिफ़ा दे दिया है ये बड़ी सूचना इसवक्त के आपको बतार है राहुल कस्वा ने अपना स्तिफ़ा सौप दिया है बिजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्होंने ये बड़ी जनकारी साजा की है और थोड़ी ही देर में वो कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो बड़ा सियासी हलचल राजिस्थान में जहां इससे पहले तस्वीरे हमने आपको दिखाई बड़ी जॉइनिंग होई जहां पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहुल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है कॉंग्रेस की बड़ी रणिती के तोर पर भी इसे देखा जा रहा है और सूत्रों के अवाले से खबर ये भी है कि चूरू से राहुल कस्वा को पार्टी चुनावी मैदार में उतार सकती है तो अगर ऐसा होता है तो देविन जाजडिया और राहुल कस्वा के बीच सीधी टककर होगी तो कॉंग्रेस की बड़ी रणिती जहां पर बीजेपी के दिगज नेता मौझूदा सांसद राहुल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामिल होंगे कुछी समय का इंतिजार क्योंकि अभी बैठक की जा रही है मलिकार जुन खड़ गे कॉंग्रेस के राश्रिय जैक्ष के घर पर ये बैठक चल रही है जिसमें सुकजिंदर सिंग्रंधावा से लेकर डोटा सरा और निता प्रतिपक्ष भी पहुचे हुए और वहीं पर रा पट काटा तो राहुल कस्वा खफा हो गए नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी से होगे लगवीर सिंग शिकावत इस वाक्त हमारे साथ सीधे जूट चुके है लगवीर आज दामन ठामने वाले हैं राहुल कस्वा कॉंग्रेस का कितना बड़ा नुक उसके काट में आज राहुल कस्वा जो की मुझूदा सांसद्य दस साल से लगातार सांसद्य एक बड़ी की विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी की राजिनती में रही हैं वो कॉंग्रेस पार्टी का दामन ठामने जा रहे हैं इस वक्त वो मलिकार जुन ख बड़ा नाम चुरू की राजनीती में रहुल कस्वा परिवार का रहा है ऐसे में अब चूंकि वो कॉंग्रेस पार्टी शामिल करने जा रहे हैं इससे पहले उन्होंने एक महत्पून ट्वीट किया है और साफ तोर पर भारती जनता पार्टी की प्रात्मिक सदस्यता से इ पिन डग अभार लेकिन एक बात और मेंशन की कि राजनीती कारणों की शलते हुँ भारती जनता पार्टी से इस्तिफा दे रहे हैं मतलव फिर एक बार इंडरेक्ट तरीके से उन्होंने राजन राठोड पर हमला बोला है क्योंकि दो दिन पहले जिस प्रकार से राजगर् डारेक्ट तरीके से कई बार राजन राठोड पर उन्होंने हमला बोला था और अब चूंकि आज वे कॉंग्रेस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं और आज ही कॉंग्रेस की केंदरी चुनाव समिठी की बैठक होगी शाम को जिसमें राजस्तान की सीट भी डिसकस की ज देविंद्र जाजडिया से होगा तो काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिगज जात नेताओं के बीच ये मुकाबला होगा हालांकि राहूल कस्वा को काफी बड़ा अनुभव है बड़ी फोज कारे करता हूं और समर्थकों की उनकी चूरू लोगस और भी कारे करताओं की और निताओं की बड़ी फैरिस्त है जो कि उनके लिए जिन समपर कर रहे हैं लेकिन अगर राहूल कस्वा चूरू से कॉंग्रेस की सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं तो निश्चित रूप से काफी रोचक ये मुकाबला होगा क्योंकि राहूल कस् पार्टी जनता पार्टी से कटा है और अब वे कॉंग्रेस के प्रत्याशी के रूप में अगर चुनावी मिदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वो काफी उत्साइदर उन्हीं के फैसले के अधार पर वो कॉंग्रेस पार्टी में शा चल पर बहुत शुक्रिया फिलाल आपका तमाम जानकारियों के लिए और खबरों में आगे बढ़ते हुए लोकसभा चुनाव को लेकर कॉंग्रेस के आज दिल्ली में बड़ी बैठक होने वाली है कॉंग्रेस के इंद्रे चुनाव समिती के बैठक में राजस्थान की लो रहे चुरू के सांसत राहूल कस्वा के नाम पर भी CEC में मुहर लग सकती है यह बड़ी सुषना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता है बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश से बड़ी बात इस वेठक की है वो यह है कि राजस्थान में किन-किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर बड़ा फैसला हो सकता है तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बात बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभाद सीटों पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी में बड़ी बैठक में कॉंग्रेस की लोगसभाद सीटों पर भी चर्चा हो सकती है और आज लोगसभाद सीटों पर मोहर भी लग सकती है CC की बैटक से पहरे राहू कजवा कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं जो की चुरू में संग्रान चुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्ता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खडगे जो की अध्यक्ष है कॉंग दिल्ली पहुचेंगे यानि की माना जा रहा है कि जिस तरह बड़े नेता राजस्थान के दिल्ली की बैटक में CC की बैटक में पॉस्टर है तो 25 की लोग सबा सीटों पर आज चर्चा होने के साथ ही संभवता हो सकता है कि 25 की 25 सीटों पर सारे कैंडिडेट उतार दिये जाए या कुछ सीटों पर कैंडिडेट उतारे जाए और वहीं अगर देखा जाए तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटक हो नहीं है और बिजेपी भी बची हुई दज सीटों पर कैंडिट को तार सकती है इस खबर पर हमारे संबद आता लगबीर जुड़ेवें लगबीर क्या है अभी अपडेट क्या है जानकारी सीसी की बैटक को लेकर जी देखे आज शाम कॉंग्रेस केंडरी चुनास अमिती की बैटक पर सावित है और इस बैटक में राज़स्टान के सीटों पर भी डिसकुशन किया जाएगा क्योंकि कहले जो सीज़सी की बैठक होई थी इसमें राज़स्टान डिसकुश किया जाएगा जाएगा पर एक से देर दर्जन सीटों पर अंतिम मुहर लग जाएगी जिसके बाद जब दूसरी सूची कॉंग्रस पार्टी जारी करेगी तो उसमें राजस्तान से जूटी सीटों पर भी ऐलान किया जाएगा क्योंकि चूरू से मुझूदा वारती जंता पार्टी की जो सांदन है राउल कस्वा वो दो पर एक वज़े कॉंग्रस का अदामन था हमेंगे कॉंग्रस अद्यक्ष मलिकारजुन खडगे उनको कॉंग्रस पार्टी की सदस्ता तुरहन कर रहेंगे जिस वक्त पूर मुख्यमति अशोग गलूद गोविन डोटासरा सचीन पालेट सरी के तमाम नेता भी मौजूद रहेंगे इस जर्जी के बाद जब CEC की बैठक होगी शाम को तो निश्चित तोर पर चूरू पर भी डिस्कस किया जाएगा और चूरू के सीट को भी लोक कर दिया जाएगा क्योंकि अभी मोटा मोटा इत्ता हो गया है कि भारती जन्ता पार्टी के पृत्याशी देवंदर जड़िया के सामने चूरू से कॉंग्रेस पार्टी रहूल कस्वा को तुमावी मेदान में उतारने जा रही है और रहूल कस्वाजी जो डिस्वात का अब ऐलान कर दिया है कि वो कॉंग्रेस में शामिल होते ही चुनाव लड़ेंगे क्योंकि उनका टिकेट जो भार्टी जंदा पार्टी के तरफ से काटा गया वो सरासर नाइन साथ रिखी उनको बताना जी है उनसे डिसकुस करना जी है तक लिए काफी आक्रोश्चित हैं और आज कॉंग्रेस पार्टी के दामन सामने जा रहे है इसके साथ ही आज की जो सी सीटे बार्टी जंता पार्टी और एंडी गटवंदन को राजस्थान की जंता सौब्दी है उसमें सेंधमारी की जाए इसलिए अपने जो दिग्गत लेता है उनको भी चुनावी मैदान में उसारने की तयारी पार्टी कर रही है इसके साथ ही कई सीटों पर गटवंदन क बहुत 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 शुक्रियात वाम जानकार देने के लिए तो आज सीटी की बैटक बहुत महतुपूर होने जारी है तीन सीटों पर गटवंदन को लेकर फैसला हो सकता है राहूल कस्वा जो चुरू से दावन थाम रहा है उस पर मुहर लग सकती है जो सीटे है राजस सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बुलने वाले राहूल कस्वा सुनते है कैसे बीजेपी को घेरते है क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट औ पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काट कर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जा अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहां पर जीत हासिल की से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू की जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के हमारे राजिस्तान के कॉंग्रेस के अद्रक्ष जोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इससाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्यवा दना चाहता हूं, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोगसबा 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोगसबा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वा आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अने को मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गिए और उसके बाद बें समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बर्ताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नेत्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि है कॉंग्रेस की एमिले रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से लेक्षान कर रहा टे तब क όम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खडगे साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपढ़ नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानों के किलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान हो करके हमारे साथ में kongres party के साथ में जुड़े हैं मैं इनका हरदिक स्वागत करता हूँ प्रदेस को ओच सब्सक्रमा था स says कि क्यों को इस मुंदी आज़ा आपysisrä सब Dolan Refs Q 능िन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामिल हो गए है स्री राहूल कस्वा जी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हैं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूंगों कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील हो गएं उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संग्राम 2024 से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शुरुवात करेंगे जियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंग्रेस में BJP सांसद राहूल कस्वा शामिल होंगे थोड़ी ही देर में कॉंग्रेस की सदसिता लेंगे राहूल कस्वा कॉंग्रेस अध्याक्ष क pista की मौजूद्गी में वो कॉंग्रेस का हाथ थामेंगे इस दोरान प्रदेश प्रभारी सुक्जिंदर सिंग रंधावा, नेता प्रतिपक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ गोविन सिंग डोटा सरा खड़गे के आवास पर ही मौजूदा और कुछी समय में वो कॉंग्रेस का दामन थामने वाले हैं बताते चले कि चूरू से मौजूदा सांसद है राहूल कस्वा जिनका टिकट बीजेपी ने काट दिया और इस बार देवेंद्र जाजडिया को टिकट दे दिया गया और इसी बात से खफा होकर राहूल कस्वा आप पार्टी कॉंग्रेस की जॉइन करने वाले हैं तो इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राहूल कस्वा ने बीजेपी से इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी सुचना इस वक्त के आपको बता रहे है राहूल कस्वा ने अपना इस्तिफा सब दिया है बीजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्होंने ये बड़ी जनकारी साजा की है और थोड़ी ही देर में वो कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो बड़ा सियासी हलचल राजिस्थान में जहाँ इससे पहले तस्वीरे हमने आपको दिखाई बड़ी जोइनिंग होई जहाँ पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहुल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है कॉंग्रेस की बड़ी रणिती के तोर पर भी इसे देखा जा रहा है और सूत्रों के अवाले से खबर ये भी है कि चूरू से राहुल कस्वा को पार्टी चुनावी मैदान में उतार सकती है तो अगर ऐसा होता है तो देविन जाजडिया और राहुल कस्वा के बीच सीधी टककर होगी तो कॉंग्रेस की बड़ी रणिती जहां पर बीजेपी के दिगज नेता मौझूदा सांसद राहुल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामिल होंगे कुछी समय का इंतिजार क्योंकि अभी बैठक की जा रही है मलिकार जुन खड़ गे कॉंग्रेस के राश्ट्रिय जेक्ष के घर पर ये बैठक चल रही है जिसमें सुकजिंदर सिंग रंधावा से लेकर डोटा सरा और निता प्रतिपक्ष भी पहुचे हुए और वही पर राहुल कस्वा भी मौझूद है आपको बता दे कि मौझूदा सांसद का जब टिकट कटा तो उन्होंने शक्ती प्रदर्शन भी किया और उस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं तो बीजेपी ने जब टिकट काटा तो राहुल कस्वा खफा हो गए नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी से होगी लगवीर सिंख शिकावत इस वाक्त हमारे साथ सीधे जूट चुके है लगवीर आज दामन ठामने वाले हैं राहुल कस्वा कॉंग्रेस का कितना बड़ा नुकसान बीजेपी के लिए जिस प्रकार से कल कॉंग्रेस पार्टी से करीब 30 बड़े नेताओं ने भारती जंता पार्टी की तरफ फिले किया था और पार्टी जंता पार्टी का रुख अपनाया था उसके कार्ट में आज राहुल कस्वा जो की मुझूदा सांसद्य दस साल से लगातार सांसद्य एक बड़ी की विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी के राजिनती में रही हैं वो कॉंग्रिस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं इस वक्त वो मलिकारजुन खड़के के आवास पर पहुंचे हैं उनकी जोइनिंग के लिए पिसीजी चीफ गोईन डोटासरा प्रभवारी सुबजिंदर सिंग रंदावा और नेता प्रतिपक्ष टिकराम जूली भी म महत्पुन ट्वीट किया है और साफ तोर पर भारती जनता पार्टी की प्रात्मिक सदस्यता से इस्तीफा देने के साथ साथ संसथ सदस्यता से इस्तीफा देने का जिकर करते हुए भारती जनता पार्टी के शीर्ष नेत्रतों का आभार भी जता है और कहा है कि 10 साल तक उन उन्होंने राजिंद राठवोड पर हमला बोला है क्योंकि दो दिन पहले जिस परकार से राजगर आवास पर उन्होंने जो शक्ति परदर्शन किया था तो गाय बगाय इन डा हमला बोला था और अब कौझि आज वे कॉंग्रेस पार्टी के दामन ठामने जा रहे है उतरेंगे और उनका मुकाबला भारती जनता पार्टी के उमिद्वार और पहला ओलम्पिक रहे ओलम्पियन रहे देविंद्र जाजडिया से होगा तो एक काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिग्जजाट नेताओं के बीच ये मुकाबला होगा हालां कि राहूल कस्वा को काफी बड़ा अनुभव है बड़ी फोज कारेकरताओं और समर्थकों की उनकी चूरू लोगसबक शित्र में हैं ऐसे में देविंद्र जाजडिया जो की राजिती में नहीं हैं लेकिन भारती जनता पार्टी की जो कद्दा और नेता हैं वो लगातार उनके साथ जनसंपर करते वे नजर आ रहें उनके लिए वोट मांगते वे अभी से जुट गए हैं जिनमें सतीश पूनिया जो की चूरू से आते हैं राजियन राठोर जो की चूरू से आते हैं और भी कारेकरताओं की और निताओं की बड़ी फैरिस्त है जो की उनके नहीं है और एक सिंपथी भी उनके लिए है क्योंकि उनका टिकेट भारती जंता पार्टी से कटा है और अब वे कॉंग्रेस के प्रत्याशी के रूप में अगर चुनावी मिदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वो काफी उत्साहितर उन आप नजर बना रखेगा लकवी रेके खलचल पर बहुत शुक्रिया फिलाल आपका तमाम जानकारियों के लिए और खबरों में आगे बढ़ते हुए लोगसभा चुनाव को लेकर कॉंग्रेस के आज दिल्ली में बड़ी बैठक होने वाली है कॉंग्रेस के इंद्रे चु चुरू के सांसत राहूल कस्वा के नाम पर भी CEC में मुहर लग सकती है यह बड़ी सुषना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता है बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के इससे बड़ी बात इस वक्त की है वो यह है कि राजस्थान में किन-किन उमीदवारों को टिकट दिया जाना है इस पर बड़ा फैसला हो सकता है तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बात बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभाद सीटों पर भी इस कॉंग्रेस एलेक्शन कमिटी में बड़ी बैठक में कॉंग्रेस की लोगसभाद सीटों पर भी चर्चा हो सकती है और आज लोगसभाद सीटों पर मोहर भी लग सकती है CC की बैटेक से पहरे राहू कजवा कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं जो की चुरू में संग्राम छुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्ता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खडगे जो की अध्यक्ष है प्रणी शामिल हो सकते हैं जो की बड़े नेता राजस्तान के दिल्ली की बैटेक में पहुच्ट रहे हैं तो 25 की लोग सबा सीटों पर आज चर्चा होने के साथ ही संभवता हो सकता है कि 25 के 25 सीटों पर सारे काडिडेट उतार दिये जाए या कुछ सीटों पर कैडिडेट उतारे जाए और वहीं अगर देखा जाए तो बिजेपी भी लगातार आज बिजेपी की भी बैटेक हो नहीं है और बिजेपी भी बची हुई दज सीटों पर कैडिडेट को उतार सकती है इस खबर पर हमारे संभवाद आता लगबीर जुड़े में लगबीर क्या है अभी जाए जाए गी जिसके बाद जब दूसरी सूची कॉंगरस पार्टी जारी करेगी तो उसमें राजस्तान से जूड़ी सीटों पर वे ऐलान किया जाएगा आज की इसलिए मैटफोन है क्योंकि चूरू से मुझूदा वारती जिनता पार्टे की जो सांदर्द है राहूल कस वक्त पूर मुख्यमति अशोग गलूद गोविन डोटासरा सचीन पालेट सरी के तमाम नेता भी मौजूद रहेंगे इस जोड़ी के बाद जब CEC की बैठक होगी शाम को तो निश्चित तोर पर चूरू पर भी डिसकस किया जाएगा और चूरू के सीट को भी लॉक कर द कर दिया है कि वो कॉंग्रेस में शामिल होते ही चुनाव लड़ेंगे क्योंकि उनका टिकट जो भारती जंदा पार्टी के तरफ से काटा गया वो सरा सर नहीं साथ की उनको बताना जी है उनसे डिसकस करना जी है काफी आक्रोशित हैं और आज कॉंग्रेस पार्टी के दाम की सीटे बारती जंता पार्टी और एंडी गटवंदन को राजस्थान की जंता सौब्दी है उसमें सेंधमारी की जाए इसलिए अपने जो दिग्गस नेता है उनको भी चुनावी मैदान में उतारने की तयारी पार्टी कर रही है इसके साथ ही कई सीटों पर गटवंदन क करने का भी निर्ने ठीक है लग भी बहुत बहुत शुक्रियात वाम जानकार देने के लिए तो आज सीसी की बैटक बहुत महतुपूर होने जारी है तीन सीटों पर गटवंदन को लेकर फैसला हो सकता है राहुल कस्वा जो चुरूर से दावन थाम रहा है उस पर मुहर भारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किय पर रहुल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में के समर्थक विवाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना ब जोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन बावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्रे अदक्ष खड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राश्टान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे हिसा बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामन्ती जी का धन्यवाद दना चाहता हूं साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाद 76 की लोगों की जन्ता की सेवा करने का एक मुझा मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भाउना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबाद की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मेरे इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर में मेरी लोग सभा के च्छेत्र की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेत्र के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वाजी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदूस्तान का पूरा किसान वारती जंता पार्टी की गलत निटियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वा जी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8-13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नी राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर की बारतिय जन्ता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वरतमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो किंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुढ़े हैं। दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वा जी और पूरे हमारे पार्टी के साथ ही हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में सा का उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामिल कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का दोपहर के एक बजने वाले हैं महा संग्राम 2024 से जुड़ी खबर के साथ बुलेटिन की शिरुवात करेंगे सियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलें कॉंग्रेस में बीजेपी सांसत राहूल कस्वा शामिल होंगे थोड़ी ही देर में कॉंग्रेस की सदसिता लेंगे राहुल कस्वा कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे की मौजूदगी में वो कॉंग्रेस का हाथ थामेंगे इस दरान प्रदेश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा निता प्रतिफक्ष टीका राम जूली और PCC चीफ ग टिकट बीजेपी ने काड़ दिया और इस बार देवेंद्र जाजडिया को टिकट दे दिया गया और इसी बात से खफा होकर राहुल कस्वा आप पार्टी कॉंग्रेस की जॉइन करने वाले हैं तो इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राहुल कस्वा ने बिजेपी से इस्तिफा दे दिया है ये बड़ी सुचना इस वक्त के आपको बता रहे है राहुल कस्वा ने अपना इस्तिफा सौब दिया है बिजेपी को एक सेंडल पर ट्वीट कर उन्होंन ये बड़ी जनकारी साजा की है और थोड़ी ही देर में वो कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो बड़ा सियासी हलचल राजस्थान में जहाँ इससे पहले तस्वीरें हमने आपको दिखाई बीजेपी में बड़ी जोइनिंग होई जहाँ पर कॉंग्रेस के दिकज निताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया तो वहीं आज चूरू से मौझूदा सांसद राहूल कस्वा कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है कॉंग्रेस की बड़ी रणिती के तोर पर भी इसे देखा जा रहा है और सूत्रों के अवाले से खबर ये भी है कि चूरू से राहूल कस्वा को पार्टी चुनावी मैदान में उतार सकती है तो अगर ऐसा होता है तो देविन जाजडिया और राहूल कस्वा के बीच सीधी टककर होगी तो कॉंग्रेस की बड़ी रणिती जहां पर बीजेपी के दिगज नेता मौझूदा सांसद राहूल कस्वा अब जल्द ही कॉंग्रेस में शामेल होंगे कुछी समय का इंतिजार क्योंकि अभी बैठक की जा रही है मलिकार जुन खड़ गे कॉंग्रेस के राश्ट्रिय जैक्ष के घर पर ये बैठक चल रही है जिसमें सुकजिंदर सिंग रंधावा से लेकर डोटा सरा और निता प्रतिपक्ष भी पहुचे हुए और वही पर राहूल कस्वा भी मौझूद है आपको बता दे कि मौझूदा सांसद का जब टिकट कटा तो उन्होंने शक्ती प्रदर्शन भी किया और उस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक उनके साथ नजर आएं तो बीजेपी ने जब टिकट काटा तो राहूल कस्वा खफा हो गए नाराज हो गए और वो नाराजगी आज दिखाई देगी किसे होगी लगवीर सिंख शिकावत इस वाक्त हमारे साथ सीधे जूट चुके है लगवीर आज दामन थामने वाले हैं राहूल कस्वा कॉंग्रेस का कितना बड़ा नुकसान बीजेपी के लिए जी बिलकुल प्रियंका जिस प्रकार से कल कॉंग्रेस पार्टी से करीब 30 बड़े नेताओं ने भारती जंता पार्टी की तरफ विले किया था और पारती जंता पार्टी का रुख अपनाया था उसके कार्ट में आज राहूल कस्वा जो की मुझूदा सान सद्र दस साल से लगातार सान सद्र एक बड़ी की विरासत उनके परिवार की चूरू और शेखावाटी की राजिनती में रही हैं वो कॉंग्रिस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं इस वक्त वो मलिकारजुन खड़गे के आवास पर पहुंचे हैं उनकी जोइनिंग के लिए पिसीजी चीफ गोईन डोटासरा प्रभारी सुबजिंदर सिंग रंदावा और नेता प्रतिपक्ष टिकराम जूली भी बड़ा नुकसान उठाना पर सचता है भारती जनता पार्टी को चूरू में क्योंकि बड़ी जाट विरासत है और उसके साथ ही बड़ा नाम चूरू की राजनीती में राहूल कस्वा परिवार का रहा है ऐसे में अब चूंकि वो कॉंग्रिस पार्टी शामिल करने जा रह और कहा है कि दस साल तक उन्हें जिस प्रकार से संसद में पहुंशने का मोका दिया असलिए नरेंद्र मोधी अमिट्शे और जेपी नडग आभार लेकिन एक बात और मैंशन की कि राजिंती कारणों की शलते वह भारती जनता पार्टी से इस्तिफा दे रहे हैं मतलव फिर आज वे कॉंग्रेस पार्टी का दामन थामने जा रहे हैं और आज ही कॉंग्रेस की केंद्री चुनाव समित्धी की बैठक होगी शाम को जिसमें राजस्तान की सीट भी डिसकस की जाएंगी तो ये अब मोटा मोटी तैह है कि चूरू से कॉंग्रेस पार्टी के के तोर पर राहुल कस्वा चुनावी मैदान में उतरेंगे और उनका मुकाबला भारती जनता पार्टी के उमिद्वार और पहला ओलम्पिक रहे ओलम्पियन रहे देविंद्र जाजडिया से होगा तो एक काफी रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा क्योंकि दो जिग्ज ज नेताओं के बीच ये मुकाबला होगा हालांकि राहुल कस्वा को काफी बड़ा अनुभव है बड़ी फोज कारेकरताओं और समर्थकों की उनकी चूरू लोगसबक शित्र में हैं ऐसे में देविंद्र जाजडिया जो की राजिती में नहीं हैं लेकिन भारती जनता पार् जिस्त है जो कि उनके लिए जनसम पर कर रहे हैं लेकिन अगर राहुल कस्वा चूरू से कॉंग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं तो निश्चित रूप से काफी रोचक ये मुकाबला होगा क्योंकि राहुल कस्वा कुछ छोटा नाम नहीं है और एक सिंपथी भी उनके लिए है क्योंकि उनका टिकेट भारती जनता पार्टी से कटा है और अब वे कॉंग्रेस के प्रतेशी के रूप में अगर चुनावी मिदान में उतरते हैं तो निश्चित रूप से उनका जो समर्थक वर्ग है वो काफी उत्साही तर उन्हीं के फैसले के आधार पर वो कॉंग्रेस पार्टी में अशामिल भी हो रहे हैं हाला कि उनके मन में एक बड़ा प्रसुन था एक बड़ी रहता थी जब इन्होंने पकार आगे बड़ते हुए लोकसबाद चुनाव को लेकर कॉंग्रेस कि आज दिली में एक बड़ी बैठक होने वाली है। है और ऐसा माना जा रहा है कि आला कमान प्रदेश कॉंग्रेस के कई दिगज निताओं को उमीदवार बना सकती है। वहीं आज ही कॉंग्रेस में शामिल हो रहा है चुरू के सांसत राहूल कस्वा के नाम पर भी C.E.C. में मुहर लग सकती है ये बड़ी सुषना इस वक्त निकल कर सामने आ रही है और इसके अलावा तीन सीटों पर गटबंधन को लेकर भी बैठक में बड़ा फैसला हो सकता ह बैठक में शामिल होने के लिए प्रदेश के कई दिगज दिल्ली पहुँच चुके हैं तो वहीं राहूल गाधी भी न्याय यात्रा को बीच में छोड़कर दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और इस बैठक में राहूल गांधी भी शामिल रहने वाले हैं लेकिन जो स तो वहीं बीजेपी भी आज अपनी दूसरी लिस्ट अपने के बाद बहुत स्वागत बड़ी ख़बर आपको बता दे कि आज दिल्ली में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस इलेक्शन कमिटी के बैठक होनी है राजस्थान की लोगसभाद सीटो पर भी इस कॉंग्रेस इलेक्शन क चुड़ा हुआ है और अब बिजेपी का दामन छोड़कर कॉंग्रेस में शामिल हो सकते हैं उनको सदस्थता दिलाने के लिए मलिका अर्जुन खड़गे जो कि अध्यक्षे कॉंग्रेस के रास्टे अध्यक्ट और साथी गोविन सिंग डोटासरा भी मौजूद रह सकते हैं तीन सीटों पर गरवंदन को लेकर भी सीसी की आज इस बैटरक में फैसला हो सकता है पी सीची गोविन सिंग डोटासरा भी दिल्ली पहुचे वे हैं कुछ देर में ही अश्चोग गयलोत नेता प्रतिपक्ष टीकर आम जूली भी दिल्ली पहुचेंगे यानि की माना ज पाजस्थान के दिल्ली की बैटरक में सीसी की बैटरक में पॉस्टर है तो 25 की लोग सबा सीटों पर आज चर्चा होने के साथ ही संभवता हो सकता है कि 25 के 25 सीटों पर सारे कैंडिडेट उतार दिये जाए या कुछ सीटों पर कैंडिडेट उतारे जाए और वहीं अगर द जानकारी सीची की बैटक को लेकर? आज की सीची बैटक इसलिए भी मैटफोन है क्योंकि चूरू से मुझूदा वारती जिन्ता पार्टे की जो सांदर है राउल कस्वा वो दो पर एक वजे कॉंग्रेस का अदामन थाम मेंगे कॉंग्रेस अद्द्यक्ष मलिकार जुन खडगे उनको कॉंग्रेस पार्टे की और चूरू की सीट को भी लॉक कर दिया जागा क्योंकि अभी मौटा मुटा मुटा हो गया है कि भारती जिन्ता पार्टी के प्रत्याशी देवंदर जड़िया के सामने चूरू से कॉंग्रेस पार्टी रहूल कस्वा को तुमावी मैदान में वतारने जा रही है और रहू कॉंग्रेस पार्टी के दामन शामने चाहरे है कि प्ष़ले दो चूराव से जो ट्रेंड चला रहा है राजास्तान में कि पच्चेश की पत्च्चीव सेटि सेटिन पर एंडिये जटिमदं को रज़़तान की जनता सौबती है उसमने सेहंध मारी की चाये इसलिए अपने जो दिग्गस लेता हैं उनको भी चुनावी मैदान में उतारने की तैयरी पार्टी कर रही है इसके साथ ही कई सीटों पर गटवंदन करने का भी निर्ने की 25 की जहां पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री जैक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे BJP को घरते हैं क्यो आपको बताते चले कि BJP ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका BJP को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्वा भी रखते हैं राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह च शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से चलिए शुरू के से मेरी लोकसवाद चूरू के जन्भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के राश्टे अद्रक्ष खड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहुल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया है इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामंत्री जी का धन्यवाद दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाच्षत्र की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाच्षत्र के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोगसभा की मेरे जो कारे करता हैं मिरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज में इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआउं, मैं बहुत बहुत धन्यवाद, खड़के साथ, आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर ने मेरे लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाये गे और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गे और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बर्ताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारतिय जंता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस accredy को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि जी कॉंक्रेस की MLA रही है मेरे साथ आट से 13 में तो ये पजास साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे 正न कों को आगे बड़ाने का काम कर रहे थे माता बहनों को आगे बढ़ाने का काम करेते उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हम से चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहुल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ कर कि बारतिय जन्ता पा किसान के बेटे आए और आज फिर एंपी लगा टार पांच छे वार एंपी रहना उस परिवार का और खुद गा दो वार एंपी रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के स जादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बहनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके क इंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रह किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं ज समय से लेकर गुजराथ घर गुजराथी तो हाई है और और बिष साह वेस्विंग हर चीज़ँ वो अपनी मास्टृ करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना, दमकाना, क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरूरत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जी सो पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूछ सोन्या गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पॉइलेट से पूछा, जितने भी लीडर से, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपकी क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से, शामील करना यह हमारा काम अयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उ इलपी लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करत है, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभिना, उनका अभिनान करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वे तो सभी से बात करके, चर्चा करके, यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिका आज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्थिता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूत्रों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर, PCC चीफ गोविन स सिंग रंधावा भी मौझूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, अब बुलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घेरते हैं, क्योंकि इस से पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था, औ उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं, चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया, और इस समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं, 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा, वहां पर जीत हासिल की, सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दो बारा से जब चुनाव लड तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अदक्ष खड़के साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का, और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अद्यक्ष जोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इससा बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के प्रदामंत्री जी का धन्यवा देना चाहता हूं, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सभा 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सभा के अंदर जन भाउना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी, वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्ट मैं शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत-बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ, और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर मैं मेरी लोग सभा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता र खड़के साब ने सामिल कराया है, और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं, काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी, जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुक कर गए और जो हमारी बहनों के साथ, रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया, तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारक भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था, और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में, और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की, तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाजत भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी न चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दोवार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रह माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8-13 में तो ये 50 साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे उन किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूं कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेश कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वा जी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में साम स्पून को मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिन्द्रन करने के लिए यहां आया हूं और मुझक है कि उनको हमने जो शामिल कर लिए उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषणों में कि करणा से लेकर तमिर तक तमरे से लेकर गुजराधा कि घुजराती हमाति तो ही है और परिशा वेंगर 好 कि और ॉडूरो व्यंतुरां कि अब्षिक देए पहले से ही उन्हों ने लोकों को डराना दमकाना चा करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वही एक अपना रुक रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में ज़रुषी है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जी सुपूचा हमारे CLP लीडर को भी पूचा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूचा सोनिया गांदी जी से पूचा और घैलोड से पूचा पॉइलेट से पूचा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गादी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हो इसलिए आपके अनुमती चाहता हो क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एकंसेंसस बनाना पार्टी में यूनि कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेसिदेंट लीडर इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभिना उनका अभिनान करता हूँ और आगे पार्टी में जिस उसुलों के इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है ठैंक यू वेरी मच अधिया जाए खरिये जी का फ्रेस कांफरिंस तीम बजे को होगा चोबी सब्सक पर रूप तुझ फुझ नरेश विजार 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 तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन ठाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जुन खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से स्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा थे आप वो कांग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से संसद का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूत्रों के वाले से खबर है यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहा है जहाँ पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिल्लिस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घरते क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहुल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थी टिकट आठकर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉ चलिए शुरू के इसे मेरी लोकसवाद चुरू की जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धन्यवा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्रे अदक्ष खडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का र कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामन्ती जी का धन्यवाद रहा चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाच्षित्र की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाच्षित्र के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की, मेरे जो कार्यकरता है, मीरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आद में इस पार्टी का परिवार में शामिल वाऊं, मैं बहुत-बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मीरि लोक सभा के च्छेत्र से नधर कारे विकास कारेओं को करणे में आगे आगे काम करता रहऊंगा राहुल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साथ ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारतिय जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर के जालिंद्र के बाजपा के नित्रीतेशों को किसान के मुद्धे उठाने की बात की तो उन मुद्धों को उठाने की इजाज़त भी मली 믿 और उसका कोई जवाब भी नई दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई हुख किसान का बेटा परेशा ने इक चांगर्न चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता प कि मैं रह करके सेवा कर रहे थे हैं कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेहनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हम से चर्चा की तो हमने मानिय र खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर कि बारतिय जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बच आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानु के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान हो करके हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्व कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री लुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हैं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आप से मैं मिल रहा हूंगों कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने यह भी कहा कि अपने यह किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और यह अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको यह भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषणों में करणडा से लेकर तमिर तक कि अमने से लेकर गुजराथ गुजराती तो आई है और वैस्मेंगह हर चीजुद वह अपनी मार्टरी करना चाहते हैं जब मों लोकों को डराना दमगाना क्या करना यह तो हुव पहले इसे ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जी सुपूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा पिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राछू गांदी जी से पूछा सोन्या गांदी जी से पूछा और गैलोड से पूछा पॉलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया और आज मैं कल मेडम गादी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपकी अनुमती चाहता हूं क्योंकि consensus बनना इस द्रश्टी से है शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक consensus बनाना पार्टी में unity रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुश इसलिए मैं आप सबको धनिवाद देता हूँ आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी फिर भी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभिना उनका अभिनान करता हूँ और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है थैंक यू वेरी मच खरिये जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा 24 अपर रूप तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिका अज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्ता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही ह और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतरों के वाले से खबर है यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्र मलिकारजुन खडगे से लेकर पी सीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिल्लीस दिखा रहे हैं अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घि टिकट कटवाने क्लिए आपको बताते हैं कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की और से शक चुनाव लड़ा वहां पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चु अब सब्सक्राइब के जनवह बावनाओं को किसे अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत बहुत दिना चाहता हूं, कांग्रेस पार्टी के रास्ट्रेन॥ अद्रक्ष कृड़क मैं, गईतनीय स्रीमती सोन्य गान्दी जी का, रहॉल गान्दी जी क और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्वा जना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वाजी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गे और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गे और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर कें प्रभावित हो करके हमारे Sprysvacary जो चूरू से वर्तमार में भारतिय जन truck party के सांसद हैं ये दो वर से सांसद हैं इनके पटा जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 68 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे च परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे जगातार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का दो वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ प कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है श्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हैं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े होते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्हों ने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में और करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात फिर गुजराती तो ही है और और इसाह वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही कि उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी वही एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरूरत है और दूसरी चीज़ इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया ग के ऑंपर वाद हमारे सी इलपी लीडर को भी फ पूछा τοह कुछा उनंसे कहने लगा यह व्यार्दाबाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहु गांदी जी से पूछा कुछा श्हके में आना बंगाz और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से है, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी मे यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिल कि उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलिफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभ उसलों पर आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामंतवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, Thank you very much. तो सभी से बात करके चर्चा करके ये फैसला लिया गया है राहूल कस्वा nào का ने कॉंग्रेस का दामन थाम लीआ है तस्वीरे पिरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दी आपको बताते चले कि बीजेपी से स्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामे हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूत्रों के वाले से खबर है ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहा है जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पी सीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे पर राहुल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र ज पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्रे अदक्ष खड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राश्टान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे हिसा बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामंती जी का धन्यवाद दना चाहता हूँ साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जन्ता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबाद की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता करूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये रास्ट्री अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बेहनों के साथ, रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बर्ताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारड़क, भारतिय जनता पार्टिकी गलत नितियों से तरस्त था, پरिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये पकशास साल से राजनिती में रह करके सेवा कर रहे थे हैं, कौम को आगे बढ़ने का काम कर रहे थे, उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके, इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर की बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पद के उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं मैं इनका हार अदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धेक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में और करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तो है है और उरिसा वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में ज़रुद है और दूसरी चीज़ इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जी से को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हो इसलिए आपके अनुमती चाहता हो कि यूविटी रह नो कोई आओ बोलेको वुवले यह नहीं होना समझे हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यसका तो फिर हमने को इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और PCC President, CLP Leader, इंचार, Secretary सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहाँ पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी, आप फिर वहाँ आएंगे, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभिनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आप को खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मच. खरिये जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा, चोबिसक पर रूप. तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, स प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहे हैं, अब बुलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं, क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर प जेदेंदर जाजडिया पर भरोसा जता है, और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये, अब से युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए, कॉंग्रेस से मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी के राष्टे अदक्ष खडगे साब का, आधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का, रहूल गांधी जी का, और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अदक्ष जोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इससाब बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के प्रदामंत्री जी का धन्यवा दना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्रत मुझे मुझे लोग सबा 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर, मेरी लोग सबा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत व मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का इसा बनने की, मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद, खड़के साब आपका देना चाहता मैं और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर मैं मेरी लोग सबा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस परकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर कें वित्रित्यों को किसान के मुद्ध मुद्ध उठाने की बात की तो उन могли मुद्धों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं कि जब बात आई कि किसान का बेटा परिशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू उसे वरतमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दोवार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेहनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धेक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में तो करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तहीं जुआ यह onि辉न तो है लोगा नहीं को डरा ना दंगा ना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से करते हैं अबी वह एक अपना रुख रखे हैं में इसलिए अईसे लोगों को हमारी पार्टी अनच्वारीच में ज़रुरत है और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जी सो पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूछ पूछा, सोनिया गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पॉइलेट से पूछा, जितने भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं, से आपके अनुमती चाहता हो, क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से है, शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंस बनाना पार्टी में, यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझ के, हमने सबसे बात करके, सभी ने किताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहा आप फिर वहाँ आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामनतवारी लोग खरिये जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बज़े को होगा, चोबिस अपर रूप तो सभी से बात करके, चर्चा करके ये फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफ़ा देने के बाद से ही, ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ह और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराय कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, चुरू से खबर हैं, ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पी सीसी चीफ गोविन सिंग प्रदिश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद हैं, तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिली से दिखा रहे हैं, अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं, क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बी कि उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस ब बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर मौजूद आये, अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है, क्योंकि कस्वा समाज में काफी मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्र अदक्ष खड़के साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का, और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का, जूली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे हिसा बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्यवा देना चाहता हूं, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी, वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग जिवार में शामिल हुआँ, मैं बहुत-बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ, और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर में मेरी लोग सभा के च्शेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्शेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम खड़के साब ने सामिल कराया है, और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं, काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी, जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुक कर गए और जो हमारी बहनों के साथ, रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया, तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारक भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था, और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में, और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की, तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाजत भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी न चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टे के सांसद हैं ये दोवार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रह हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ आट से तेरा में तो ये पच्छा साल से राजनिती कि में रहकर के सेवा कर रहे थे हूं को को आगे बढाने का काम कर रहे थे मध़ा चाँ बेनों को आगे बढाने का काम करे थे उनको परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्स इते लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपड़ नीयन नहीं वो गये हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हर्याना के MP के 37 किसान परिवार किसान के बेटे आये और आज फिर MP लगा टार 5-6 रहना उस परिवार का और खुद का दोवार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अदिक्ष स्वागत करता हूं प्रदेश कॉंग कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहु जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषाणों में करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है और पुरिसा वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये है अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जीस को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा है फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामील कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं और प्रिशी सी प्रेसेडेंट, सी एल का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलिफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, टैंक यू वेरी मुच खर्ये जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा, चौमिस अगपर रूप तो सभी से बात करके चर्चा करके ये फैसला लिया गया है राहुल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिका अज्यून खड़के ने राहुल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्ता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहुल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नाराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सुत्रों के वाले से खबर है ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहां पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिल्लीस दिखा रहे हैं अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरीए उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मै में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ति प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा स से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन बावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धनिवा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के हमारे राज्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामंत्री जी का धन्यवाद रना चाहता हूं दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरे लोग्सफा की मेरे जो कार्य करता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत-बहुत धन्यवाद खड़कर साब आपका देना चाहता हूं और Congress party में रह कर मैं मेरी लोक सबा के 46 श्यक्तर की आवाज को और मजबूती से 36 के अंदर विकास कारेयों को करने में आगे काम करता रहोंगा राहूल कस्वाजी का आज Congress party में हमारे आदर्णिये रास्ट आदेक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बेहनों के साथ, रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारक भारतिय जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाजत भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो अमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये पचास साल से राजनिती में रह करके सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब ह राहुल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धेक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाब और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में से अब करणा से लेकर तमीर तक ऩ॑ं में से लेकर गुजराती तो हुआ ही है और इसाहına वेस्पेरे लेस्पे वह अपनी मास्टरी लेकर मास्ट करना चाते हैं जब उन्हों कि पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जीस को पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा, सोनिया गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पॉइलेट से पूछा, जितन में भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपकी अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस दृष्टी से, शामिल करना यह हम हमारा काम अयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझ के, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुदाये है और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहाँ पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी, आप फिर वहाँ आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कु होंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मुच, खरिये जी का फ्रेस कांफिन्स तीम बजे को होगा, चोबिस अक पर रूप, तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्टा ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले क बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही, ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ, कॉंग्रेस के राश्टी अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर, PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो ये तस्वीरे सीधे आपक किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काट कर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया, और इस बार उन्हें कि बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू की जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी के राष्टे अदक्ष खडगे साब का, अधर्निया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अधर्टी जोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इससा बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के प्रदामंती जी का धन्वा जना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबा 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप स प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी, वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सभा की मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद, खड़के साब आपका देना चाहता हूँ, और कॉंग्रेस पार्टी राहुल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्दक्स खड़के साब ने सामिल कराया है, और हम लोग राजस्तान के लोग, जो किसान परिवारों से आते हैं, काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम क रही थी, जो तीन काले कानून लाए गए, और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए, और जो हमारी बहनों के साथ, रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया, तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारक, भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था, और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया, किसान के बेटे के रूप में, और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की ब बात आई कि किसान का बेटा परिशान है, सेवा करना चाहता है, और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है, और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है, इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके, हमारे राजी कॉंग्रेस की मेरे साथ 8 से 13 में, तो ये 50 साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे, माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीतियों को देख करके, इन्हों ने जब हम से च राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर की बारतिय जन्ता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं किसान के बेटे आए और आज फिर एंपी लगा टार 5-6 वार एंपी रहना उस परिवार का और kauप जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे परेशान हो करके हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं मैं इनका हार अदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्यवाद। जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है श्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं। कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं। यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं। और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है। और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी। लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में। और करणा से लेकर तमिर तक तमिरे से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है और पुरिसा वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं। जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दंकाना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से करते आये हैं अभी भी वोग एक अपना रुक रखे हैं। इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में ज़रूरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जीस को पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उन से कहने लगाया, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांधी जी से पूछा, सोनिया गांधी जी से पूछा, और घैलोड से पूछा, पौइलेट से पूछा, जितने भी लीडर्स हैं, उन से मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किय और आज मैं कल मेडम गांधी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC President, CLP Leader, इंचार Secretary, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीब दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभिना, उनका अभिनान करता हूँ, और आगे पा आमंदवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मुच. तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिकारजून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सद्सिता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपे से इस्तिफा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूतरों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर, PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है, अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं, क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया की जरीए उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था, कि उनके साथ गेम कि आगया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है, और इस बार उन्हें चुर और दो बार के सांसत भी रह चुके है, 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा, वहां पर जीत हासिल की, सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दो बारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गय अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया है, इस परिवार का मुझे हिसाब बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्यवा जना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्युत ने मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आ प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी, वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिसा बनने की, मेरी लोग सबा की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल वाऊं, मैं बहुत-बहुत धन्यवाद, खड़के साब आपका देना चाहता हूं, और कॉंग्रेस पार्टी में र राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है, और हम लोग राजस्तान के लोग, जो किसान परिवारों से आते हैं, काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी, जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बेहनों के साथ, रैस्टलरों के साथ में जिस प्रकार से बर्ताव किया गया, तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वार्ड़क, भ परकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाजत भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान है सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती में सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हम से चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी जनिये खडगे साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नही नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हर्याना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगातार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उस से प्रेशान होकर के आमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं मैं इनका अधिक स्वागत करता हूं पर्देश कोंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्याद कर गई कर दो कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने यह भी कहा कि अपने यह किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और यह अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको यह भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करिणा से लेकर तक टमिले से लेकर गुजरात घ्र गुजराती तौही ए और वेस्वें हर चीज पर वो अपनी मास्री करना चाहते हैं जब अनों पहले से ही उन्होंने लोकों को डिरह ना दमकानाक्त करना यह तो उन्होंनें पहले इसे ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरुरत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जी सुपूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगाया, फिर रंदावाजी तो पहले ही तैयर थे, फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा, सोनिया गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पौइलेट से पूछा, जितने भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचा सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहें करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभिनदन करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक्यू, वेरी मच्छ. तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिका आज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदेस्यता ग्रहन करा द बताते चले के बीजेपे से इस्तिफा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन थामते ह हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूतरों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है, अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरीए उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ तोर पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि क समाच में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहूल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दो बारा से जब चुनाव तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन बावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भनिवा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्रे अधक्ष खडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथी साथ में हमारे राधिस्टान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया है इस परिवार का मुझे खशा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्वा दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कार करता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत-बहुत धन्यवाद खटके साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्धक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारत्य जंता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वा जी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया खिसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि हित होकर कि हमारे राहुलकस규 जूरू से वरत्मार में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं इनके पिटाजी चारवार रहे हें इनके दादा रहे हैं इनकी महताजी कांग्रेस की अमेले रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिति की मैं रहकर के सेवा कर रहे थे किसान को आगे बढ़ने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गा सकता हूँगी राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करके बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वरतमान में किसी पद च्छे वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा दो वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार दिक स्वागत करता हूँ पर राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग्ग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए हैं स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनान करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषाणों में सब्सक्राइब का खुद लेकर टमिर बेकर गुजड़ाथ घर गुजड़ाती दौह ही है और भूरिसा月 में national मिंश्धी कछन Raise में जब उनों पहले से इअ उन्होंने लोकों और ना दम शनला क्या करना ये तो उन्होंने मने पहले से करते आये हैं अभी भी वह एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जीस को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी पूछा जीसे उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंग सेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रिशी सी प्रेसेडेंट सी एलपी लीडर इं इसलिए मैं आप सबको धनिवाद देता हूँ आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीब दी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभीना उनका अभीनान करता हूं और आगे पार्टी में जिस के लिए आप आये हैं उस उसुलों पर आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामंतवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है थैंक यू वेरी मुच अगरे जी का फ्रेस कांफिन्स तीम बजे को होगा चोबीस अपर रूप तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतर के वाले से खबर हैं ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकार जुन खडगे से लेकर पी सीसी चीफ गोविन सिंग लटवार किया था और साफ्त और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौज सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काड़ दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्र अदक्ष घड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का करनके कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे हिसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंती जी का धन्यवा दना चाहता हूँ साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जन्ता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन्भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कार करता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल रूआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंगरेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोगसभा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारेयों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये रास्ट्री अद्द्रक्स खडगे साथ ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर कें नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की, तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया, तो मैं समझता हूं कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है, और कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा को आत्मसाथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राखुल गांदी जी की जो अमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राखुल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भार्ट्य जन्ता पार्टी के सांसद है ये दो वार से सांसद हैं, इनके पिता जी चार वार रहे हैं, इनके दादा रहे हैं, इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे च परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और ख बागत करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस के बेटी के तरफ से धन्यवाद करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष श्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साब कि और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामिल हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में तो करणा से लेकर तमीड की तमिड से लेकर घुजराध कर घुजराती तव ही ए और उरीसाह वैस्वें हर चीज़ वो अपनी मास्ट्री करना चाने हैं जब उन्हों जब पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में ज़रूरत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अद्यक जीस को पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगाया, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूछा, सोनिया गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पॉइलेट से पूछा, जितन मैं भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हम मारा काम अयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझ के, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं और PCC प्रेशेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहाँ पर बुला के तोड़ी सी तकलिफ दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्य अबिना उनका अभिनान करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, टैंक यू वेरी मच. खर्गे जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा, चौमेश अक पर रूप। राहुल कस्वा ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकारजून खड़के ने राहुल कस्वा को कौंग्रेस की सदस्तिता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद स यह क्यास लगाए जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन ठामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहुल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन ठामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतरों के वाले से खबर है यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहा है पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्टी अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे BJP को घेरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने BJP पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहुल कस्वा के ओर से कहा गया था नावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में के समर्थक विवाँ पर मौझूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका BJP को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी BJP की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट अदक्ष खडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परजामंती जी का धन्यवा जना चाहता हूँ साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबा 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कार करता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्धक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाये गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रैसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नेत्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की मेरे साथ आट से तेरा में तो ये पचास साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किय गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा पार्टिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं वो गये हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजिस्तान के अद्धिक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील होग है उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करणा से लेकर तमिड तक तमिडे से लेकर गुजरात घर गुजराती तो है यह और पुरिशा वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरुरुद है और दूसरी चीज़ इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जी सुपूचा, हमारे CLP लीडर को भी पूचा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूचा, सोनिया गांदी जी से पूचा, और घैलोड से पूचा, पॉइलेट से पूचा, जितने भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपकी अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से है, शामील करना यह हमारा काम अयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंस बनना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP, लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी, आप फिर वहाँ आएंगे, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहें करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभिनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों प थैंक यू वेरी मुच। बियात करके चरचा करके ये फैसला लिया गया है, राहुल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकारजऊन खड़के ने राहुल कस्वा को कॉंग्रेस की सद्सिता ग्रहेंड करा दी, आपको बताते राहुल कस्वा चूरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सुत्रों के वाले से खबर हैं ये सीधी तस्वीर इस वक् भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहा है अब बुलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घेरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरीए उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस् का टिकट काट कर पेरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की और से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में के समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लाते हुए कॉंग्रेस से चलिए शुरू कि मेरी लोगसवाद चूरू की जन्भावनाओं को कि अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अध्रक्ष खडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्रक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मु देश के परदामंत्री जी का धन्यवाद दना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है। की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबाद की मेरे जो कारिकरता हैं, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परि प्रवित्र के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा। राहुल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्द्रक्स खडगे साथ ने सामिल कराया है। और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारग भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नेत्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की मेले रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो यह 50 साल से राजनिती की में रहकरके सेवा कर रहे थे उड़ान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे आए उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीट को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ क इनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और की नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर कि अमारे साथ में कॉंग्रेुस पार्टी के साथ में जुड़े हैंे हमारे सबस्तों आभि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एल्पी के लीडर जुली जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहु जी जो पार्टी में शामील होगे उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने यह भी कहा कि अपने किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और यह अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा क के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको यह भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहें भाशनों में करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तो है यह और और इसाह वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्हों ने लोकों को डराना दमकाना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते हैं अभी वो इए एक अपना रुक रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों की हमारी पार्टी में जरुरुत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जी से को पूछा हमारे कुछा तो उनसे कहने लगा फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से सोन्या गांदीजी से पूछा और घैलोड से पूछा, पौईलेट से पूछा, जितने भी लीडर से, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांदीजी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हो, इसलिए आपके अनुमत चाहता हो क्योंकि consensus बनना इस द्रश्टी से शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक consensus बनाना पार्टी में unity रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझ के हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और PCC President, CLP Leader, इंचार, Secretary सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ आपको भी हमने यहाँ पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी आप फिर वहाँ आएंगे इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभिनादन करता हूँ और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं उस उसलों पे आपको ख थैनक्यू वेरी मुच ब्सक्राइब कर अब आप्रोग्डे का बिस्कार्ण टीम बजे को होगा जो मिजर अपर भरू है हुआ है हुआ है WHO इस riktRIA आप था थैजिए बात जारेिए तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्याक्ष मलिकार जुन खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं माना जरा है कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतरों के वाले से खबर है यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहा है जहाँ पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दोरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्टी अज्यक्ष मलीकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिलीस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे BJP को घरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरीए उन्होंने BJP पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और BJP के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाद में काफी जादा वर्चस्व भी रखते है राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके है 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत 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 दिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट अदक्ष खडगे साब का आधनिया श्रीमती सुझै गांधी जी का रहूल गांधinh जी का और साथी साथ में हमारे राधेस्तान के कॉंग्रेस के अदक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंधावजी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया है इस परिवार का मुझे इसा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदाम अंत्री जी का धन्वा दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाचेटर की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाचे अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्धक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारक भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वा जी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को परिशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तम साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपड़ नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अदिक्ष्वागत करता हूं परदेश कॉंग्रेस कबेटी के तरफ से रूइन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गये हैं स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हैं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनान करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में कंड़ा से लेकर तमिड तक तमिड तक तमिड से लेकर गुज़रात घर गुज़रादी तो ही है और और वेस्पेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरूरत है और दूसरी चीज़ इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके नहीं पार्टी में लिया गया है, तो मैं अद्यक जी सुपूचा, हमारे CLP लीडर को भी पूचा, तो उनसे कहने लगा, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूचा, सोन्या गांदी जी से पूचा, और घैलोट से पूचा पॉचा, जितने भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपकी अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से हैं, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में, यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार सेक्रेटरी, सभी ने मिलके, उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहाँ पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी, आप फिर वहाँ आएंगे, इसल में ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही को होगा, चोबी सक पर रूप, तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिका आज्यून खड़के ने, राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा है थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूत्रों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं, जहाँ पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर, PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिलीस दिखा रहे हैं, अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे BJP को घिरते हैं, इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने BJP पर पलटवार किया था, और साफ्ट और पर राहुल कस्वा के ओर से कहा गया था, कि उनके साथ गेम किया गया है, और BJP के ही कुछ लोगों पर आरोब भी लगाये थी, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं कि BJP ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाज़डिया पर भरोसा जटाया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर मौझूद आये, अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका BJP को उठाना पड़ता है, क्योंकि कस्वा समाज में काफी जाद और दोबारा से जब चुनाब लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अदक्ष खड़के साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी क और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्वा देना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाच्ष छत्र की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाच के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान क की अवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबाच की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की अवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का पर दिवार में शामिल हुआँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर में मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता र देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से म कर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारग भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं क जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके इनके हमारे राहूल कस्वा जी जो चूरू से वरतमार में भारतिय जनता पार्टी के सानच़द है ये दो वार से सानच़द है इनके पिता जी चारवार रहे हैं दादा रहे हैं, इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में, तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे, और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, उनको जब परिशान किया गया और जब उन हमें सफलता मिली कि राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवास। कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धिक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाइब और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामिल हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुए मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहु जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करणा से लेकर तमीड तक किमे से लेकर घजरात घर घुजराती तव हीये और और इसहाव हर छीश के, वह अपनी मास्टरी करना चाहता है कि जब उन्हों पहले सही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो, उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जीस को पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा, सोनिया गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पॉइलेट से पूछा, जितन में भी लीडर से, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमार काम अयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझ के, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं, और PCC प्रेशेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मच्छ. बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिका अज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्ता ग्रहन करा दिया, आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूत्रों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर, PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प रहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये, अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इ 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अदक्ष खडगे साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे हिसा बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंती जी का जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबा की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी क परिवार में शामिल हुआँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर में मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता करूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्यक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारग भारती जन्ता पार्टी की गलत निटियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की मले रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये पच्छास सा परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्ट्री अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार क का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनक फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान हो करके हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता प्रदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवाद। जूली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है श्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ओफिस में वहाँ पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहाँ मज़े आप पूछ सकते हैं यहाँ पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील होगे उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहाँ आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोईन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में तो करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तो हाई है और और इसाह वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वही एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पा दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जी सुपूछा, हमारे लिडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगा, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांधी जी से पूछा, सोनिया गांधी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पौइलेट से पूछा, जितने भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांधी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एकंसे बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझ के, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक् मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मुच. तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिकार्जुन खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदेस्टा ग्रहन करा दिय आपको बताते चले कि BJP से इस्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा है थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन ठामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहुल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन ठामते हुए BJP से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूत्रों के वाले से खबर है ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं जहां पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्टी अज्यक्ष मलिकार्जुन खडगे से लेकर पीसीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलीस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहुल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पहरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस वो भी रखते हैं राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भ हाट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के हमारे राजिस्तान के कॉंग्रेस के अधिक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्वा देना चाहता हूं दस साल उनके नेतर ने मुझे मिरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सभा की मेरे जो कारकरता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हूआँ मैं बहुत-बहुत धन्यवाद खटके साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदूस्तान का पूरा किसान भारटे जनटा पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कसवाजी को जिस परकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की मेरे साथ 8-13 में तो ये 50 साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़क किसान के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे परेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अदिक स्वागत करता हूं परदेश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्यवाद कि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धिक्ष दूविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साब और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ हुआ ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनान करने के और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषणों में करनें लेकर तंबी तक इस अर। गुज्राध ये वर से वेस्ट बेंग हर चीज करना चाहते हैं जब उन्हों कि पहले से ही उन्होंने रोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जीसु पूछा हमारे कि अकीृ कि मैं सी एल्पी लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा भी रंधावाजी तो पहले ही तैयार थे पिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांधी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पौइलेट से पूछा जितने भी लीडर्स हैं उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांधी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से है शामिल करना यह हमारा काम अयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेसिशी प्रेसेडेंट सी एलपी लीडर इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आ यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीब दी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभिनादन करता हूं और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा लड खर्गे जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा चोबी सक पर रूप तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया राहुल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहुल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से स्तिफा देने के बाद से ही यह कयास लगा जा रहा है थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहुल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना ज़रा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूत्रों के वाले से खबर हैं यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहां पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बिजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहुल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बिजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बिज संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बिजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में उन्होंने चुनाव लड़ा वहां पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रस में शाम बीजू की जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत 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 धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राश्टर अधक्ष खडगे साब का अधरणिया श्रिमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साती सात में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामन्ति जी का धन्यवाद रना चाहता हूँ दस साल उनके नेतर ने मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सभा की मेरे जो कारेकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल उआ हूं मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारति जंटा पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहुल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय-समय के उपर के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधार जो पता किमारी जब परेशान किया गया और जब उनके के केंदर के किसान विरोधी नीटीओं को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं ज जगातार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार दिक स्वागत करता हूँ प कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील होगे उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिननन करने के लिए यहां आया और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में शुर्शय का है यह है देखना हमे से लेकर तमिट तक है कि दमें से भजरा खिर गुजरादी तक रही है कि और मैस्टवेंगा वह के अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं कि जब उन्हों कि पहले से ही कि उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी वह एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुर्वत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जी से को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम अयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेसिशी प्रेसेडेंट सी एलपी लीडर इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आ आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभिना उनका अभिनादन करता हूं और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं उस उसुलों पर आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है ठैंक यू वेरी मुच अब अभिन जी का फ्रेस कांफरिंस पीम बजे को होगा चौमेश अबरू दो प्रेश प्जार है तो सभी से बात करके चर्चा करके ये फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जुन खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको ब और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहुल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सुत्रो के वाले से खबर हैं ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहां पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पीसीसी चीफ गोविन सिंग ड अलटवार किया था और साफ्त और पर राहुल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं चले कि बीजेपी ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पैर उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर सबसे युवा सांसद बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भनिवा देना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के राश्टे अद्रक्ष घडगे साब का अधर्नैयa श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससा बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामंत्री जी का धन्यवाद दना चाहता हूँ दस साल उनके नेतरत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के इच्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और इच्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये रास्ट्री अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारतिय जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर के प्रभावित हो करके हमारे राहुल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमार में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये पच्छास साल से राजन राजस्तान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हम से चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय खड़के साब ने गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वरतमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गये हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा diy तार में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अधिक स्वागत करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अधिक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हैं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आप से महीं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्त वादी लोग है उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करणा से लेकर तमिर तक तमिर से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है और पुरिसा वेस्वेंगा हर चीज पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जी से को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोन्या गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यून आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रिशी सी प्रेसेडेंट, सी एलपी लीडर, इंचार, सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामनतवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, टैंक यू बेरी मच्छ तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिका आज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्तिता ग्रहंड करा आपको बताते चले कि BJP से इस्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा है थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन ठामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहुल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन ठामते हुए BJP से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतरों के वाले से खबर है ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं जहाँ पर राहुल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पीसीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलीस दिखा रहा है अब बोलने वाले राहुल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहुल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहुल कस्वा का टिकट काटकर पहरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते है राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके है 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्टे अद्रक्ष खडगे साब का अधर्निया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अद्रक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मु देश के परदामन्ती जी का धन्वा देना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है। की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबाद की मेरे जो कारिकरता हैं, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परि पितर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा। से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का प पार्टीरिया जन्ता पाटी की गलत नित्यों से त्रस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर प्याया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर ये । बाज़पा के नित्रितrय जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान है, सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है, इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके, हमारे राहूल कस्वा जी जो चूरू से वरतमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं, इनके पिता जी चार वार रहे हमेरे साथ आट से तेरा में, तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे च परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है, मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी, कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करके बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे, लेकिन वो सारे के सारे जिनका आप जनाधार नहीं बचा है, जो हार चुके हैं, जो वर्तमान में किसी पदगे उपड़ नहीं वो गए हैं, और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए, और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का दोवार MP रहना, ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है, जो दमनकारी नीटी है, उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में, कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं, मैं इनका हर अदिक्ष्वागत करता हूँ, परदेश कॉंग्रेस कबेटी के कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अदिक्ष, स्रे जुविन सिंग, दोतार जी और रंद्वा साथ, और CLP के लीडर, जुले, जुली जी, और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है, स्री राहूल कस्वाजी, और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ, मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता, फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ, कॉंग्रेस ओफिस में, वहाँ पर जो डीटेल बाते होंगी, और कोई आपको पूछना है, तो वहाँ मज़े आप पूछ सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ हम राहु जी जो पार्टी में शामील होगें, उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहाँ आया हूँ, और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया, उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं, उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है, और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी, लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में, कंड़ा से लेकर तमिल तक तमिले से लेकर गुजराथ घर गुजराथी तो है ये और इस थाए वेस्चमेंग अः चीज़ पहुआ ज़्यादा अपनी मास्टरीकर शांते हैं. जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना, दमकाना, क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में ज़रूरत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अद्यक जी सुपूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से गांदी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पौइलेट से पूछा, जितने भी लीडर से, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया, कि मैं एक बजए उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपकी अनुमती च काता हो, क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से है, शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझ के, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पर आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन संद्वारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मुच. तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकारजून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदेस्टा ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपे से इस्तिफा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जरा है कि उन्हें चूरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूत्रों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्टी अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर PCC चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आ किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कि कस्वा समाद में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन्भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्रे अदक्ष खडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अधर्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदाम अंत्री जी का धन्यवा दना चाहता हूँ साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबा 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबा के अंदर जन भाउना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को जा रहा था सामन्त वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वा आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर मैं मेरी लोग सबा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्दक्स खड़के साथ ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नेत्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8-13 में तो ये 50 साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बैनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आधनिय कार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान हो करके हमारे साथ में Congress Party के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ परदेश Congress Committee के तरफ से कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धेक्ष स्रे जुविन सिंह दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में और करणा से लेकर तमिर तक तमिर से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है और पुरिशा वेस्वेंगा हर चीज पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये है अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जी सको पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रिशी सी प्रेशेडेंट, सी लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीब दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहें करते हैं, इतना इक होंगा, उनको भी मैं अभिना, उनका अभिनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, टैंक यू वेरी तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफ़ा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, माना जारा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूत्रों के वाले से खबर हैं, ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के मेरते हैं, क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरीए उन्होंने बिजेपी पर पलटवार किया था, और साफ्त और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था, कि उनके साथ गेम किया गया है, और बिजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटव संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौझूद आये, अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बिजेपी को उठाना पड़ता है, क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस वो भी रखते हैं, राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके है, 2014 म में भी उन्होंने चुनाव लड़ा, वहाँ पर जीत हासिल की, सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रस से, अगे लिए, चलिए, शुरू के, मेरी लोकसवाद चूरू की जन्भावनाओं को, के अनुरूप, आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी क राश्चर अध्रक्ष खडगे साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का, और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अध्रक्ष दोटासा साब का, जूली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ति जी का धन्यवाद दना चाहता हूं दस साल उनके नेतर ने मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अ आज को दबाया जा रहा था सामन्त वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वह आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने कि मेरी लोग सभा की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के 26 की रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रैस्लरों के साथ में जिस प्रकार से बर्ताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारक भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर क प्रभावित हो करके हमारे राहुल कस्वाजी जो चूरू से वरतमान में भारत्य जन्ता पार्टे के सांसद है इनके पिता जी चार वा रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंगरेज की M.L.A. रही है मेरे साथ आट से तेरा में तो ये पच्सास साल से राजनिती में रह करके सेवा कर कर रहे थे हो परिशान किया गया और उनके केंद्र के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इनोंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्द्यक जी से और रहुल गांधी जी से अग्रय किया और आज हमें सफलता मिली कि राहुल आ जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान हो करके हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता ह प्रदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवाद करकेटी से घुजारिश करूंगा कि आप से बोशुक्त करता हुआ कि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्देक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साफ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्हों ने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषणों में क्लाव से लेकर तमीड तक त मिसे लेकर पे घुझराथ धर गुझराथी तो हाई है और और वेसे हरंशी में मांस्ट पर जब उन्हों पहले बहुं को धरना धंकाना क्या करना ये उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरत है, और दूसरी चीज़, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अध्यक जीश पूचा, हमारे CLP लीडर को भी पूचा, तो उनसे कहने लगा है, फिर वंदावाजी तो पहले ही तैयर थे, फिर उसके बाद मैं राहूल गांधी जी से पूछा, सोनिया गांधी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पौइलेट से पूछा, जितने भी लीडर्स हैं, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांधी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिल कि उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के थोड़ी सी तकलिफ दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उ इस उसुलों के लिए आप आए हैं, उस उसुलों पर आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मच. तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आ कुछ ऐसा ही हुआ, और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टि प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो ये तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहे हैं, अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं, क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने बीजे बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काट कर पैरा ओलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है, और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दौ ने चुनाव लड़ा, वहाँ पर जीत हासिल की, सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रेस में शाम चुरू की जन भावनाओं को के अंदरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भनिवा देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट रदक्ष खडगे साब का, आधरनिया श्रीमती सुन्य गांधी जी का, रहूल गांधी जी का, और साथ ही साथ में ह कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया है, इस परिवार का मुझे एक हिसा बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदाम अंत्री जी का धन्वा देना चाहता हूं, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आ इसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का ह मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ, और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सभा के च्शेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्शेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा. राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ, रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारग भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो अमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वरतमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद है ये दो वार से सांसद है इनके पिता जी चारवार रहे है इनके दादा रहे है इनकी माता जी कॉंग्रेस की मले रही है मेरे साथ आट से तेरा में तो ये पचास साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे, और किसान कौम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे. उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए है और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस कबेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में और करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात फिर गुजराती तो ही है और पुरिसा वेस्वेंग हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरुरुत है और दूसरी चीज़ इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जी स्कों पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा है फिर रंदावाजी तो पहले ही तैयर थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हो इसलिए आपके अनुमती चाहता हो क्योंकि consensus बनना इस द्रश्टी से है शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक consensus बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और PCC प्रेशेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामनतवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मुच. खर्गे जी का फ्रेस कांफिरंस तीम बजे को होगा, चौबीस अबरू. तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्ता ग्रहन करा दिया, आ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, स पीसीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद हैं, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिलिस दिखा रहे हैं, अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं, क्योंकि इससे पहले पी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले क बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काट कर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दौरा लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की, सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर, अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके है हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से. और साथ ही साथ में हमारे राज्यस्तान के कॉंग्रेस के अद्यक्ष दोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे हिस्सा बनाया है. मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्यवा दना चाहता हूँ. दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबा 76 की लोगों की जन्ता की सेवा करने का एक मौका मिला है. आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबा के अंदर जन्भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था. सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी, वा आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था. आगे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबा की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआूँ. मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ. और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर में मेरी लोग सबा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा. राहूल कस्वाजी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है। और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ र इंदुस्तान का पूरा किसान वारुक भारतिय जन्ता पार्टी की गलत निटियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टूर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में, और जब इनौोंने समय समय के उपर केंदर के इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान है सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गान्दी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित होकरके वे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमार में भारतिये इनके पिता जी चारवार रहे हैं, इनके दादा रहे हैं, इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ आठ से तेरा में, तो ये पचास साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे, उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके, इन्होंने जब हम से चर्चा की, तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और रहूल गांदी जी से आग्रे किया, और आज हमें सफलता मिली कि रहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है, मैं मजबूती के लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है, जो हार चुके हैं, जो वर्तमान में किसी पद के उपड़ नहीं वो गए हैं, और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए, और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार क और खुद का दोवार MP रहना, ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है, जो दमनकारी नीती है, उससे परेशान होकर के हमारे साथ में, कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं, मैं इनका हर अदिक्ष्वागत करता हूँ, परदेश कॉंग्रेस का बेटी के जुड़े हैं, कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धेक्ष, स्रे जुविन सिंग, दोतार जी और रंद्वा साथ, और सी एल्पी के लीडर जुले, जुली जी, और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है, स्री राहूल कस्वाजी, और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूँ, मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता, फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ, कॉंग्रेस ऑफिस में, वहां पर जो डीटेल बाते होंगी, और कोई आपको पूछना है, तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं, यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें, उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहां आया हूँ, और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया, उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं, उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है, और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए, बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी, लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में, और करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात, घर गुजराती तो है ही है, और उरिसा, वेस्वेंगा, हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं, जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुक रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में ज़रूरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जी से को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हो इसलिए आपके अनुमती चाहता हो क्योंकि चैन्सस बनना इस द्रश्टी से है शामिल करना यह हमारा काम अयम करेंगे लेकिशन फिर प्र यह एक यह को लिए नकों बूलिय यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताहों ने यस प्रिर हमने उनको इतला दी और मुझे मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेशिदेंट लीडर इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूं आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीब दी फिर भी आप फिर वहां आएं इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना इक होंगा उनको भी मैं अभी न उनका अभिनदन करता हूं और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आए हैं उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामनत्वारी लोगों के खिलाप यही मेरी इच्छा है, thank you very much. तुझ जिरा. कर्या जी का प्रेस कांफेंस तीम बजे को होगा, जो मैं सक पर रूप. प्रेस प्रेस कांफेंस तीम बजे को होगा, जो मैं सक पर रूप. नरेश, प्लारेश्ट. तो सभी से बात करके, चर्चा करके ये फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्ट्री अध्यक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही, ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराय कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे स सकती है, सूत्रों के वाले से खबर है, ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकार्जुन खडगे से लेकर, PCC चीफ ग बलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है, और BJP के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के आपको बताते चले कि BJP ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा ओलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखन होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं मेरी लोकसवाद चूरू के जन भावनाओं को के अंदूरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अदक्ष खड़के साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामन्ती जी का धन्यवा दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाच्षित्र की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाच्षित्र के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सबा की मेरे जो कार करता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वै आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआँ मैं बहुत-बहुत धन्यवाद घड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेश पार्टी में रहकर में मेरी लोकसबा के चेटर की लोगों की आवाज को और मजबूती से उचके अंदर विकासकारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साथ ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारक भारतीय जनता पार्टी की गलत नितीयों से तरस्त था, परिशान था और हद्ध हो गई जब राहूल कस्वा जी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि परेशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिये राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिये खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर कि बारतिय जनता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ प्रदेश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाप और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ ही हूँ मैं ज्यादा इस वक्त कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनादन करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में अब करना लेकर तमिड तक तमे से लेकर गुजरात घर गुजराध़ी दौही है पुरुजख वेस्ग हर चीज पे वह अपनी मास्ट्री करना चाहते है जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकामाका क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है, तो मैं अद्यक जी सको पूचा, हमारे CLP लीडर को भी पूचा, तो उनसे कहने लगा है, फिर रन्दावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूचा, सोनिया गांदी जी से पूचा, और घैलोड से पूचा, पौइलेट से पूचा, जित तुमाम दो दिन से बात करके तई किया और आज मैं कल मेडम गादी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एकंसे बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेशी सी प्रेशेडेंट लीडर इंचार सेक्रेट सभी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूं आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी फिर भी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं उसूलों के लिए आप आये हैं उस उसूलों पर आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है थैंक यू बेरी मच अगरे जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बज़े को होगा चोबी सब्सक्राइब तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दी आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूत्रों के वाले से खबर हैं ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवा पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहुल कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहा मिलाते हुए कॉंग्रेस से चलिए शुरू के मेरी लोकसवाद चूरू की जन्वावनाओं को कि अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धन्मा देना चाहता हूं पार्टी के राष्टे अधक्ष खड़के सामका अधर्नियआ श्रीमती सुन्य गंदी जी का रहूल गंदी जी का और साथ साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अधक्ष दोडेसा साभ का जोली साथ का रंधावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे हिसाब बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्यवाद दना चाहता हूं, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोगसबा के अंदर जन्भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोगसबा की मेर जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद, खड़के साब आपका देना चाहता हूँ, और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर, मैं मेरी लोगसबा के 26 की लोगों की आवा राहुल कस्वा जी का, आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये रास्टी अद्दक्स खड़के साब ने सामिल कराया है, और हम लोग राजस्तान के लोग, जो किसान परिवारों से आते हैं, काफी समय से, जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी, जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए, और जो हमारी बहनों के साथ, रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया, तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारक, भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था, और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया, किसान के बेटे के रूप में, और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की ब बात आई कि किसान का बेटा परिशान है, सेवा करना चाहता है, और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है, और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है, इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके, हमारे आई कॉंग्रेस की MLA रही है, मेरे साथ 8–13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रह करके सेवा कर रहे थे हुए, काम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, पहता बैनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरो राहुल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर की बारतिय जनता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं हैं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आये और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जुड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ प्रदेश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाप और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है श्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं दन्यवाद देने के लिए और अभिनान करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्त वादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषणों में और करनडा से लेकर तमिर तक नमे से लेकरजरात थिखर गुजराती तो यह इयुकर खुद आएudge अःगे यह व establishा कि जब इससे लोकों को डराना धंकाना किया करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरूत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जीस को पूछा हमारे लिडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोन्या गांदी जी से पूछा और घैलोड से पूछा पौइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामील कर लेने वाला हो इसलिए आपके अनुमती चाहता हो क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यू को बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेशी सी प्रेशेडेंट सी एलपी लीडर इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी फिर भी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कूंगा उनको भी मैं अभीना उनका अभीनान करता हूँ और आगे पार्टी म जिस उसुलों के लिए आप आये हैं उस उसुलों पर आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है थैंक यू वेरी मच अगरे जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बज़े को होगा चौबिस अपर रूप तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिका अज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्ता ग्रहन करा दी आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हु और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूत्रों के वाले से खबर हैं यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहा पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इससा बनाया है मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्वा जना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मिरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सभा की मेरे जो कारकरता है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल वा हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेश पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा रहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेश पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्धक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदूस्तान का पूरा किसान वारग भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से त्रस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहुल कस्वाजी जो चूरू से वरतमान में भारतिय जनता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे, इनके दादा रहे, इनकी माता जी कॉंग्रेस की M.L.A. रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे च परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे जगातार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीटी है जो दमनकारी नीटी है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हारदिक स्वागत करता हूँ प कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्री जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और CLP के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए हैं स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे महीं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनान करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और यह अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको यह भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करणा से लेकर तमिर तक तमिर से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है और और इसाह वेस्ट मेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना यह तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में ज़रूरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जीस को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी कि अधिर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और PCC प्रेसेडेंट, CLP किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू वेरी मुच. खर्गे जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा, चोबिस अक पर रूप, तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कांगरेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्यक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले कि बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही ये कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतर के वाले से खबर हैं ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पीसीसी चीफ गोविन सिंग ड अलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काटकर पैरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहुल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर सबसे युवा सांसद बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट गिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से कि आज मैं कॉंगरेस पार्टी का बहुत बहुत धिन्हा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राश्त्रे अधाक्ष खडगे सापका अधरनिया श्रेमति सुन्य गांधी जी sûr हे रहुल गांधी जी को कि और साथ ही साथ में हमारे रादेस्तान के कॉंगरेस के देख्ष नित्थशा साफ का जहुली साब का रंदावा जी का किया अधु बुढ़ेस के अंदर कि शामिल किया इस परिवार का मुझे खिसा बनाया है मैंμε से बस्कौक्ष कि देश के परदामंत्री जी का धन्वाजना चाहता हूं दस साल उनके नेत्वत मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में ही किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सभा की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के च्षेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्षेतर के अंदर विकास कारेयों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहुल कस्वा जी का आज कॉंग्रिस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्देक्स खड़के साथ ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारग भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था, और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से तोर्चर किया गया है किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नेत्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान है सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में तो ये 50 साल से राजनिती में सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हम से चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी ये खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका अब जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके है जो वर्तमान में किसी पदगे उपड़ नहीं वो गए है और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आये और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में Congress Party के साथ में जूड़े हैं मैं सब्सक्राइब करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस के तरफ से धन्यवाद करकेटी से घुजारिश करूंगा कि आपके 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 कॉंग्रेस पार्टी के राजिस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साफ और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने यह भी कहा कि अपने यह किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और यह अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको यह भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में तो करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात फिर गुजराती तो ही है आर उण और उरीषा वेस्ट बेंगों हर चीज़ फी वह अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जION मुनों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना, दमकाना, क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं, अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं, इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरूरत है, और दूसरी चीज, इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार् तो मैं अध्यक जी स्कों पूछा, हमारे CLP लीडर को भी पूछा, तो उनसे कहने लगाया, फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे, फिर उसके बाद मैं राहूल गांधी जी से पूछा, सोन्या गांधी जी से पूछा, और घैलोट से पूछा, पॉइलेट से पूछा, जि दिन से बात करके तै किया, और आज मैं कल मेडम गांधी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचा सेक्रेटरी, सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहें करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभिनदन करता हूँ, और आगे पार्टी में जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक्यू वेरी मच्छ. तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिकार जून खड़के ने, राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही, यह कयास लगाया जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद, कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूत्रों के वाले से खबर हैं, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा रहे हैं, जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था, और साफ्त और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था, कि उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के बीजेपी ने राहूल कस्वा का टिकट काट कर पहरा उलम्पिक खिलाडी देवेंद्र जाज़डिया पर भरोसा जटाया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहूल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस द सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है, इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अंदरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्र अदक्ष खड़के साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का और साथी साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अधर्ट्र जोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंती जी का जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबा के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी, उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबा की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी क परिवार में शामिल हुआँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर में मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता होगा अगे राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्ट्री अद्यक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझوتे से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे क के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं कि जब बात आई कि किसान का बेटा परिशान एक सेवा करना चाता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्मसाथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वरत्मान में भारतिय जन्तापर्टि के सांसद है ये दो वार से सांसद है, इनके पिता जी चार वार रहे हैं, इनके रादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8-13 में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कोम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे च परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़ करकि बारतिय जनता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और ख स्वागत करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस के बेटी के तरफ से दन्यवाद करता हूं प्रदेश कॉंग्रेस के राजस्तान के अद्धिक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाब और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामिल हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हूं मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामिल हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनान करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामिल कर लिया उन्होंने यह भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझिए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषाणों में करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है और पुरिसा वेस्वेंगा हर चीज़ पर वो अपनी मास्ट्री करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना दमकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये है अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जीस को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगा है फिर रंदावाजी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांदी जी से पूछा सोनिया गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बजे उनको शामील कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामील करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना कोई आओ बोले कोई नको बोले यह नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं ने यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं और प्रिशी सी प्रेसेडेंट, सी एल का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनान करता हूँ और आगे पार्टी में जिस उसुलों के लिए आप आये हैं, उस उसुलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, टैंक यू वेरी मुच खरिए जी का फ्रेस कांफिंस तीम बजे को होगा, चौमेस अपर रूप तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्याक्ष मलिका अज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्तिता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले कि बीजेपे से स् संसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जराए कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सुत्रों के वाले से खबर है यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिल्ली से दिखा र अबारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है तो यह तस्वीरे सीधी आपको दिल्ली से दिखा रहा है अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर कट काटकर पैरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जता है और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया जिसके बाद राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में के समर्थक विव 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दोबारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इसी से खफा होकर अब वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से मेरी लोकसवाद चुरू के जन भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भनिवा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट अधक्ष घडगे साब का अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इसाब बनाया है मैं इस प्लक्ष पर देश के परदामन्ती जी का धन्यवाद रना चाहता हूं साल उनके नेत्रत मुझे मेरी लोगसवाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोगसवाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामन्त वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोगसवाद की मेरे जो कारिकरता हैं मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहे कर मैं मेरी लोग सभा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वाजी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये रास्ट्री अद्द्रक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारक भारती जनता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर क के बाजपा के नेत्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाजत भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉं कि हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वरतमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं, ये दो वार से सांसद है, इनके पिताजी चारवार रहे हैं, इनके दादा रहे हैं, इनकी माताजी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ 8 से 13 में, तो ये 50 साल से राजनिती में रहक करके सेवा कर रहे थे किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्हों ने जब हम से चर्चा की तो हमने मानियराष्ट्री अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर कि बारतिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद गा 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार दिक स्वागत करता हूँ प्रदेश कॉंग्रेस कवेटी के तरफ से धन्यवादू कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे जुविन सिंग दोतार जी और रंद्वा साथ और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आप से मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ओफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूं और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जोईन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाषाओं में स्पीच दे रहे हैं भाषाणों में कांडया से लेकर अधमिरा तक है तर लेकर धज्ट रजड घर गुझरादी तो हिए है और पूरी साहरस मेंखया है और वे सबेंगा हर चीज़ वह अपनी मास्ट्री करना चाहते जब उन्हों पेले से ही उन्होंने लोकों को डराना, दमकाना, क्या करना, ये तो उन्होंने पेले से ही करते आये हैं अभी भी वही एक अपना रुक रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में जरुरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अद्यक जी से को पूछा हमारे CLP लीडर को भी पूछा तो उनसे कहने लगाया फिर रंदावाजी तो पहले ही तैयर थे फिर उसके बाद मैं राहूल गांदी जी से पूछा सोन्या गांदी जी से पूछा और घैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गांदी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यून नहीं होना समझके हमने सबसे बात करके सभी नेताओं नहीं यस कहा तो फिर हमने उनको इतला दी और मुझे खुशी है कि वो खुद आये हैं और प्रेसिशी प्रेसेडेंट सी एलपी लीडर इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है इसलिए मैं मैं आप सब को धनिवाद देता हूं आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीफ दी फिर भी आप फिर वहां आएंगे इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं इतना ही कहूंगा उनको भी मैं अभिना उनका अभिनान करता हूं और आगे पार्टी में जिस उ दूसुलों पर आपको खड़ा होना होगा लड़ना होगा इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब यही मेरी इच्छा है थैंक यू वेरी मुच अ करिये जी का फ्रेस कांफरेंस तीम बजे को होगा चौबिसक पर रूप तो सभी से बात करके चर्चा करके यह फैसला लिया गया है राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई जब राश्री अध्यक्ष मलिकार जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफा देने के बाद से ही यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हु और ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं मना जरा है कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है सूतरों के वाले से खबर हैं ये सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं जहाँ पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्टी अ जरीये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्ट और पर राहूल कस्वा की ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थी टिकट कटवाने के लिए आपको बताते चलें कि बीजेपी ने राहूल कस्वा की ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया जिस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक विवाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस् दो बार के सांसत भी रह चुके है 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा वहाँ पर जीत हासिल की सबसे युवा सांसत बने 2019 में भी बीजेपी की ओर से टिकट मिला और दो बारा से जब चुनाव लड़ा तो उन्हें जीत मिली है इस बार उनका टिकट काट दिया गया और इ चलिए शुरू के मेरी लोकसवाद चुरू के जन्द भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के राष्टे अद्रक्ष खडगे साब का अधर्णिय श्रीमती सुन्य गांदी जी का रहूल गांदी जी का और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अद्रक्ष दोटासा साब का जोली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझ कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इससा बनाया है, मैं इस प्लक्ष पे देश के प्रदामंत्री जी का धन्यवा दना चाहता हूं, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामंत वादी सोच के लोगों की जो सोच थी वा आगे बढ़ती जा रही थी, मैं और किसान की अवाज को अंसुना किया जा रहता, ऐसे नियकों मुद्धे रहे, जिन मुद्धों को पर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का इस्सा बनने की, मेरी लोग सबा की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की अवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में रहकर मैं मेरी लोग सबा के छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से अच्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर की सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान भारती जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजपा के नेत्रीतों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जबाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावि रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये पचास साल से राजनिती की में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किय गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहूल गांदी जी से आग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा पार्टिय जन्ता पार्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपड़ नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आज फिर MP लगा तार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान हो करके हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार दिक स्वागत करत करता हूं पर्देश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से दने बाते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष दूविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाब और सी एल्पी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं जाता फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूं कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूचना है तो वहां मज़े आप पूच सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहुल जी जो पार्टी में शामील होगें उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने ये भी कहा कि अपने ये किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और ये अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते गए तो समझेए बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको ये भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में करने से लेकर घुजरात एक गुजराथ और उर्भशा 他 वेस्टमिशा हरी पर वह अपनी मास्टरिpl करना चांद एक जब उन्हों पहले से ही कि उन्होंने लोकों को डाराना दंगाना क्य मैं करना ये तो उन्होंने पहले से करते आये हैं अभी भी वोई एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोगों को हमारी पार्टी में जरुरुत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जीसु पूछा हमारे नमीuld की लिदर को भी पूछा तो उन से कहने लगा फिर उतावाजी तो पहले ही तैर थे फिर उसके बाद में राहूल गांधी जी से पूछा सोन्य गांधी जी से पूछा और गैलोट से पूछा पॉइलेट से पूछा जितने भी लीडर से उन से मैं तमाम दू दिन से बात करके तै किया और आज मैं कल मेडम गादी से भी बात किया कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूं इसलिए आपके अनुमती चाहता हूं क्योंकि सब्सेंगा जियक कंचंश मनना इस दATT शीन गहां कर है सामिल करना याहमारा काम हूं करने फिर भी ये सांपहली कटे हूं के मतलोी सबूसें कि वह पूद का सबीने और हमने उनको इतला दी और वसी खुशी है कि वो खुद आये हैं और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार सेक्रेटरी सभी ने मिलके उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूँ, आपको भी हमने यहां पर पुला के तोड़ी सी तकलीब दी, फिर भी आप फिर वहां आएंगे, इ नहीं कोंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभीनादन करता हूँ, और आगे पार्टी में, जिस उसलों के लिए आप आये हैं, उस उसलों पे आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवादी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, थैंक यू, वेरी म तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिकार्जून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्यता ग्रहन करा दिया, आपको बताते चले के बीजेपी से इस्तिफ़ा देने के बाद से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं, मना जराय कि उन्हें चुरू से कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, ख़बरें यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अज्यक्ष मलिकारजुन खडगे से लेकर पी सीसी सी चीफ गोविन सिंग डोटा सर और प्रदिश प्रभारी सुकजिंदर सिंग रंधावा भी मौजूद है, तो यह तस्वीरे सीधे आपको दिली से दिखा रहे हैं, अब बोलने वाले राहूल कस्वा सुनते हैं कैसे बीजेपी को घिरते हैं, क्योंकि इससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने ब बीजेपी पर पलटवार किया था और साफ्त और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था कि उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के लिए आपको बताते हैं, चले कि बीजेपी ने राहूल कस्वा का मर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं 2014 में भी उन्होंने मिल हो चुके हैं हाथ मिलाते हुए कॉंग्रेस से चलिए शुरू के मेरी लोकसवाद चूरू की जन्भावनाओं को कि अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत धिन्वा देना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्र अदक्ष खड़के साब क अधर्णिय श्रीमती सुन्य गांधी जी का रहूल गांधी जी का और साथ ही साथ में हमारे राध्यस्तान के कॉंग्रेस के अध्यक्ष दोटासा साब का जूली साब का रंदावा जी का कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया इस परिवार का मुझे इ मैं इस प्लक्ष पे देश के परदामंत्री जी का धन्यवाद दना चाहता हूँ दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाचेटर की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाच के अंदर जन भावना ही जिस रूप में थी किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था सामंतवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था ऐसे अनेकों मुद्दे रहे जिन मुद्दों के उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की मेरी लोग सिभा की मेरे जो कारीकरता है है मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे आज मैंtones 파र्टी का करीवाद में शामिल आउं मैं बहुत बहुत धन्यवाद कھडगे साब आपका देना चाहता हूं और कॉंग्रेस पार्टी में रह कर में मेरी लोग सभा के च्छेतर की लोगों की आवाज को और मजबूती से और च्छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूंगा राहूल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये रास्ट्री अद्धक्स खड़के साब ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेसलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का हिंदुस्तान का पूरा किसान वारती जन्तापार्टी की गलत नितियों से तरस्थ था परिशान था और हद हो गई जब राहूल कस्वाजी को जिस प्रकार से टोर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के बाजबा के नित्रितों को किसान के मुद्दे उठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेश पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वर्तमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद है ये दो वार से सांसद है इनके पिता जी चारवार रहे है इनके दादा रहे है इनकी माता जी कॉंग्रेस की MLA रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान को आगे बढ़ने का काम कर रहे थे, माता बेनों को आगे बढ़ने का काम कर रहे थे उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके इन्होंने जब हमसे चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अध्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रह किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में कॉंग्रेस और ज़्यादा मजबूत होगी कल कुछ लोग कॉंग्रेस पर्टी छोड़कर की बारतिय जनता पर्टी में गए थे लेकिन वो सारे के सारे लोग जिनका आप जनाधार नहीं बचा है जो हार चुके हैं जो वर्तमान में किसी पदगे उपर नहीं नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानूं के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हार अदिक स्वागत करता हूँ परदेश कॉंग्रेस का बेटी के तरफ से धन्यवादा कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अध्यक्ष स्रे लुविन सिंग दोतार जी और रंद्वासाप और सी एलपी के लीडर जुले जुली जी और आज जो हमारे पार्टी में जो शामील हो गए है स्री राहूल कस्वाजी और पूरे हमारे पार्टी के साथ हुआ मैं ज्यादा इस वक्त बोलना नहीं ज्यादा फिर एक देड़ घंटे में आपसे मैं मिल रहा हूँ कॉंग्रेस ऑफिस में वहां पर जो डीटेल बाते होंगी और कोई आपको पूछना है तो वहां मज़े आप पूछ सकते हैं यहां पर सिर्फ हम राहूल जी जो पार्टी में शामील हो गए उसका उनको मैं धन्यवाद देने के लिए और अभिनदन करने के लिए यहां आया हूँ और मुझे खुशी है कि उनको हमने जो शामील कर लिया उन्होंने यह भी कहा कि अपने यह किसान के मुद्दों को लेके और जो सामन्तवादी लोग हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन किया है और यह अच्छी बात है कि ऐसे विचारधारा के लोग अगर पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते गए तो समझे बीजेपी कहीं की भी नहीं रहेगी लेकिन आज हमको यह भी देखना है कि जो मोदी जी खुद अनेक भाशाओं में स्पीच दे रहे हैं भाशनों में तो करणा से लेकर तमिड तक तमिड से लेकर गुजरात घर गुजराती तो ही है आर वड़िसाा वेस्बिगंव हर चीज पर वो अपनीमास्ट्र vídeos करना चाहते हैं जब उन्हों पहले से ही उन्होंने लोकों को डराना धंकाना क्या करना ये तो उन्होंने पहले से ही करते आये हैं अभी भी वोड़िय एक अपना रुख रखे हैं इसलिए ऐसे लोकों को हमारी पार्टी में ज़रूरत है और दूसरी चीज इनके बारे में मैं सभी को कंसल्ट करके ही पार्टी में लिया गया है तो मैं अध्यक जीस को पूछा हमारे अध्यक जी एल पी लिडर को Бी पूछा तो उनसे कहने लगा फिर रंदावा जी तो पहले ही तयार थे फिर उसके बाद में राहूल गांधी जी से पूछा, सोन्या गांधी जी से पूछा, और घैलोड से पूछा, पौइलेट से पूछा, जितने भी लीडर से, उनसे मैं तमाम दो दिन से बात करके तई किया, और आज मैं कल मेडम गांधी से भी बात किया, कि मैं एक बज़े उनको शामिल कर लेने वाला हूँ, इसलिए आपके अनुमती चाहता हूँ, क्योंकि कंसेंसस बनना इस द्रश्टी से, शामिल करना यह हमारा काम आयम करेंगे, लेकिन फिर भी एक कंसेंसस बनाना पार्टी में यूनिटी रहना, कोई आओ बोले, कोई नको बोले, यह नहीं होना समझके, हमने सबसे बात करके, सभी नेताओं ने यस कहा, तो फिर हमने उनको इतला दी, और मुझे खुशी है कि वो खुदाये हैं, और PCC प्रेसेडेंट, CLP लीडर, इंचार, सेक्रेटरी, सभी ने मिलक के उनका आगमन का स्वागत किया है, इसलिए मैं आप सब को धनिवाद देता हूं, आपको भी हमने यहां पर बुला के तोड़ी सी तकलीफ दी, आप फिर वहां आएंगे, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, इतना ही कहूंगा, उनको भी मैं अभीना, उनका अभी हैं, उस उसलों पर आपको खड़ा होना होगा, लड़ना होगा, इस सामन्तवारी लोगों के खिलाब, यही मेरी इच्छा है, टैंक यू वेरी मच। तो सभी से बात करके, चर्चा करके यह फैसला लिया गया है, राहूल कस्वा ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है, तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई, जब राश्री अध्याक्ष मलिका अज्यून खड़के ने राहूल कस्वा को कॉंग्रेस की सदस्तिता ग्रहन करा द से ही, यह कयास लगा जा रहा थे कि अब वो कॉंग्रेस का दामन थामेंगे और कुछ ऐसा ही हुआ, और यह तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, राहूल कस्वा चुरू से सांसद कॉंग्रेस का दामन थामते हुए, बीजेपी से नराजगी के बाद आप वो कॉंग कॉंग्रेस टिकट भी दे सकती है, सूतरों के वाले से खबर है, यह सीधी तस्वीर इस वक्त आपको दिली से दिखा रहे हैं, जहां पर राहूल कस्वा कॉंग्रेस का हाथ ठामते हुए, और इस दरान उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्यक्ष मलिकार्जुन क्योंकि इस से पहले भी सोशल मीडिया के जरिये उन्होंने बीजेपी पर पलटवार किया था, और साफ्त और पर राहूल कस्वा के ओर से कहा गया था, कि उनके साथ गेम किया गया है, और बीजेपी के ही कुछ लोगों पर आरोप भी लगाये थे, टिकट कटवाने के पहरा ओलंपिक खिलाडी देवेंद्र जाजडिया पर भरोसा जताया और इस बार उन्हें चुरू से चुनावी मैदान में उतार दिया, जिसके बाद राहूल कस्वा के ओर से शक्ती प्रदर्शन भी किया गया, जिस दोरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भी वहाँ पर मौजूद आये, अब देखना होगा कि कितना बड़ा नुकसान इसका बीजेपी को उठाना पड़ता है क्योंकि कस्वा समाज में काफी जादा वर्चस्व भी रखते हैं राहू कस्वा और दो बार के सांसत भी रह चुके हैं, 2014 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा, व कॉंग्रेस से, चलिए, शुरू के से, मेरी लोकसवाद चुरू की जन्द भावनाओं को के अनुरूप आज मैं कॉंग्रेस पार्टी का बहुत-बहुत भिन्वा देना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रे अदक्ष खड़के साब का, अधरनिया श्रीमती सुन्य गांदी जी का, रहूल गांदी जी का, और साथ ही साथ में हमारे राधिस्तान के कॉंग्रेस के अधर्ट्ष दोटासा साब का, जोली साब का, रंदावा जी का, कि आज उन्होंने मुझे कॉंग्रेस के अंदर शामिल किया, इस परिवार का मुझे इस इस प्लक्ष पर देश के प्रदामंत्री जी का धन्यवा देना चाहता हूँ, दस साल उनके नेत्रत में मुझे मेरी लोग सबाद 76 की लोगों की जनता की सेवा करने का एक मौका मिला है, आज कॉंग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होने पर मेरी लोग सबाद के अंदर जन्भावना ही जिस रूप में थी, किसान कौम जिस रूप से प्रेशान थी उसकी आवाज को दबाया जा रहा था, सामन्तवादी सोच के लोगों की जो सोच थी वो आगे बढ़ती जा रही थी, और किसान की आवाज को अंसुना किया जा रहा था, ऐसे अनेकों मुद्दे रहे, जिन मुद्दों को उपर मैंने आज कॉंग्रेस पार्टी के परिवार का हिस्सा बनने की, मेरी लोग सबा की, मेरे जो कारिकरता है, मेरे लोगों की आवाज को सुनते वे, आज मैं इस पार्टी का परिवार में शामिल हुआ हूँ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद खड़के साब आपका देना चाहता हूँ, और कॉंग्रेस पार्टी में रहेकर, मैं मेरी लोग सबा के छेतर की, लोगों की आवाज को, और मजबूती से और छेतर के अंदर विकास कारियों को कराने में आगे काम करता रहूँगा. राहुल कस्वा जी का आज कॉंग्रेस पार्टी में हमारे आदर्णिये राष्टी अद्देक्स खड़के साथ ने सामिल कराया है और हम लोग राजस्तान के लोग जो किसान परिवारों से आते हैं काफी समय से जो जिस प्रकार से केंदर के सरकार किसानों के खिलाब काम कर रही थी जो तीन काले कानून लाए गए और उसके बाद में समझोता करके फिर समझोते से मुकर गए और जो हमारी बहनों के साथ रेशलरों के साथ में जिस प्रकार से बरताव किया गया तो पूरा राजस्तान का, हिंदुस्तान का, पूरा किसान वारतिय जन्ता पार्टी की गलत नितियों से तरस्त था, परिशान था और हद हो गई जब राहुल कस्वाजी को जिस प्रकार से टॉर्चर किया गया किसान के बेटे के रूप में और जब इन्होंने समय समय के उपर केंदर के भाजपा के नित्रितों को किसान के मुद्धे इठाने की बात की तो इनको उन मुद्दों को उठाने की इजाज़त भी नहीं मिली और उसका कोई जवाब भी नहीं दिया गया तो मैं समझता हूँ कि जब बात आई कि किसान का बेटा परेशान एक सेवा करना चाहता है और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को आत्म साथ करते वे उसको आगे बढ़ाना चाहता है और जो राहूल गांदी जी की जो हमारी यात्रा है इनके मुद्दों से प्रभावित हो करके हमारे राहूल कस्वाजी जो चूरू से वरतमान में भारतिय जन्ता पार्टी के सांसद हैं ये दो वार से सांसद हैं इनके पिता जी चारवार रहे हैं इनके दादा रहे हैं इनकी माता जी कॉंग्रेस की मले रही है मेरे साथ आठ से तेरा में तो ये 50 साल से राजनिती में रहकर के सेवा कर रहे थे और किसान कौम को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, माता बेनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे, उनको जब परिशान किया गया और जब उनके केंदर के किसान विरोधी नीटियों को देख करके, इन्होंने जब हम से चर्चा की तो हमने मानिय राष्टी अद्यक जी से और राहूल गांदी जी से अग्रे किया और आज हमें सफलता मिली कि राहूल कस्वा जी को कॉंग्रेस परिवार का आज इस्सा आदनिय खड़के साब ने बनाया है मैं मजबूती के साथ कह सकता हूँ कि राजस्तान में क जो वर्तमान में किसी पदगे उपड़ नहीं वो गए हैं और आज हमारे सामने कल भी हमारे हरियाना के MP के सांसत किसान परिवार किसान के बेटे आए और आज फिर MP लगा टार 5-6 वार MP रहना उस परिवार का और खुद का 2 वार MP रहना ये किसानों के खिलाब जो केंदर की जो नीती है जो दमनकारी नीती है उससे प्रेशान होकर के हमारे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के साथ में जूड़े हैं मैं इनका हर अदिक स्वागत करता हूं परदेश कॉंग्रेस कबेटी के तरफ से धन्यवाद है क्वाइब इन्हें खगेजी से घुजारिश्टरमा की आप इसे बोश्ट करते है कि कॉंग्रेस पार्टी के राजस्तान के अद्धिक्ष